चलो एक बार सब लोग बता दो मुझे कमेंट करके कि हम सब लोग लाइव हो चुके हैं क्या। जल्दी से आप सब लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिए क्या हम सब लोग लाइव हो चुके हैं और आपको मेरी आवाज क्लियर है। ठीक है, ओके। तो आज का भाई जो सेशन है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूं, आप लोग का जैसे ही रेलवे का एग्जाम नजदीक आ रहा है या फिर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, वैसे रेलवे मैं इसलिए ज्यादा फोकस करता हूं क्योंकि ज्यादातर मेरे जो स्टूडेंट है वो रेलवे के। तो मैं आज जो है आपके periodic table के top 100 प्रश्न लेके आया हूं, है ना। मतलब आपने अगर ये top 100 प्रश्न पढ़ लिए और इसके कॉन्सेप्ट समझ लिए तो आपको आवर्त सारणी का जितना भी बेसिक कॉन्सेप्ट है, मतलब जो बेसिक आपका कॉन्सेप्ट है, बेसिक के साथ क्वेश्चन भी है, वो सारी की सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। ये ये क्लास ना आपको आवर्त सारणी से जो डर है ना वो दूर कर देगी, ठीक है। तो पहले आप सब लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि हम लोग बहुत सारी चीजें समझे भी और उसके साथ साथ कॉन्सेप्ट भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। साउंड क्लियर है भाई सबको? जल्दी से बता दीजिए साउंड ओके पुरुषोत्तम है, ठीक है। चलिए थोड़ा एक बार सब लोग पहले सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोग को पता चल सके। देखो आज संडे है, मतलब आज छह तारीख है। मैंने आपको बताया था कि छह तारीख मतलब हर सैटरडे और हर संडे Oliveboard पे आपका लाइव मॉक टेस्ट होता है। ये मॉक टेस्ट की खास बात क्या है कि इस बार इस संडे को ये तीन एग्जामों का मॉक टेस्ट होगा, CBT two, RRC group D और एसएससी सीजीएल टीयर 1। ये मॉक टेस्ट आप हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दे सकते हैं, डिटेल सोल्यूशन के साथ, और परफॉर्मेंस एनालिसिस भी कर सकते हैं। तो जाइए, आज छह तारीख है, क्लास के बाद आप इसको दे सकते हैं। बड़ी बात यह है कि हर संडे और सैटरडे कम से कम 10 से पंद्रह हजार स्टूडेंट इस मॉक को देते हैं, कम से कम 10 से पंद्रह हजार। उसमें आपको अपनी रैंक पता चलेगी, ये बहुत बड़ी बात है, आप समझे ना। चलिए तो एक बार और दबा के पहले शेयर कर दो, फिर हम लोग जो है ताकि, हाँ देखो क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं बहुत सारे कॉन्सेप्ट है periodic table के, पहले मैं आपको वो क्लियर करूंगा और उसके बाद कह सकते हो हम लोग क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये रही आपके सामने periodic table. पहले मैं आपको चीजें कुछ क्लियर कर दूं, मतलब इसके बारे में बहुत सारी जो कॉन्सेप्ट है उनको बता दूं थोड़ा थोड़ा, ताकि आप लोगों को हर एक के बारे में यहाँ पर आइडिया हो सके, है ना। ये देखिए, यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने एक periodic table बनाई है और इसको माइंड में आप बसा लो, ठीक है। मैं कुछ बातें आपके साथ डिस्कस करता हूं, उसको बात को समझो पहले।
ये जो पूरी periodic table है ना, ये कहलाती तुम्हारी modern periodic table, modern periodic table, ठीक है। इस मॉडर्न periodic table की खोज की थी मोजले ने 1913 में। इसमें क्या क्या है मैं आपको बता दूं, ये जितनी भी वर्टिकल लाइन है, एट ऐसे, ये वर्टिकल लाइन है, तो ये सब कहलाती है तुम्हारी वर्ड। तो कह सकते हो जो वर्टिकल लाइनें होती हैं वो तुम्हारी कहलाती है वर्ड, ठीक है। अब थोड़ा वर्ड को देखिए, एक एक दो तीन चार पांच, इस तरीके से टोटल कितनी वर्टिकल लाइनें हैं, आठ है। यानी जो वर्ड की संख्या बनाएगी वो आठ हो जाएगी, है ना। हॉरिजॉन्टल लाइनें देखिए, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, दो तीन, इस तरीके से देखो हॉरिजॉन्टल लाइन, तो टोटल हाइड्रोजन हॉरिजॉन्टल लाइन यहां तक देखिए सात है, है कि नहीं सात। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, ये जो छह और सात लिखा है ये इसी का एक पार्ट होता है। तो अगर हॉरिजॉन्टल लाइन को हम लोग आवर्त कहते हैं तो ध्यान रखना आवर्त की जो संख्या होती है वो तुम्हारे सात होती है। हर आवर्त में तुम्हें तत्वों की संख्या भी पता होना चाहिए। बड़े ध्यान से सुनना, थोड़ा बहुत ध्यान से बड़े कायदे में देखिएगा हर बात को। देखो ये जो पहले और दूसरे वाले वर्ग के तत्व होते हैं, पहला दूसरा तीसरा वर्ग चौथा वर्ग पांचवा वर्ग छठवां वर्ग सातवां आठवां नौवां दसवां ग्यारहवां बारहवां तेरहवां, इस तरीके से जाके अठारह। ये जो पहले दो वर्ग के तत्व होते हैं, ये दो वर्ग के तत्व, ये कहलाते हैं तुम्हारे एस वर्ग के तत्व, एस एलिमेंट। अब आप मुझे बताओ जरा एस एलिमेंट है कितने, तो अगर आपको एस एलिमेंट निकालना है तो काउंट कीजिए एक दो तीन चार पांच छह सात और सात छह तेरह। तो अगर तुमसे एस एलिमेंट के कोई तत्व पूछे तो आपका आंसर जाना चाहिए तेरह के साथ। ये जो बीच वाले एलिमेंट होते हैं, मतलब यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक, ये ये एलिमेंट कहलाते हैं तुम्हारे डी ब्लॉक एलिमेंट, यानी इन एलिमेंट को बोला जाता है डी ब्लॉक एलिमेंट, ठीक है। और इधर वाले ये जो एलिमेंट है, ये एलिमेंट, इनको बोला जाता है पी ब्लॉक एलिमेंट, तो ये तुम्हारे कहलाते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट। तो ये है तुम्हारे P block element, P block. और लास्ट में ये जो छह और सात लेंथेनाइट और एथेनाइट सीरीज लिखी है सर, ये एफ ब्लॉक एलिमेंट होते हैं। तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि आवर्त सारणी में कहां कहां कौन होता है, मतलब ये तुम्हारे एस एलिमेंट इधर, पी उधर और बीच में तुम्हारे डी होते हैं, ठीक है। इस डी के अंदर ध्यान रखना एस वाले तत्व भी आ जाते हैं, यानी इनकी प्रॉपर्टी भी आ जाती है, और पी वाले तत्वों की प्रॉपर्टी भी आ जाती है। इसलिए डी ब्लॉक वाले एलिमेंट को हम लोग संक्रमण धातुएं कहते हैं, संक्रमण धातुएं। अब मैं सबके नाम बताता हूं, सुनना बड़े ध्यान से, बस लिखते जाइएगा पॉइंट वाइज, मैं बोलता हूं सुनते जाइएगा, बहुत ध्यान से देखना। पहले वर्ग के तत्व को बोला जाता है क्षारीय धातुएं, क्या भैया? क्षारीय धातुएं। दूसरे वर्ग के तत्व को बोला जाता है क्षारीय मृदा धातुएं, मृदा धातुएं। तो क्षारीय धातुओं की संख्या सात है, लेकिन क्षारीय मृदा धातुओं की संख्या छह है। क्लियर है ना? उसके बाद यहां से लेकर यहां से लेकर यहां से लेकर ये पूरा ये डी ब्लॉक एलिमेंट है, और डी ब्लॉक एलिमेंट को बोला जाता है संक्रमण धातुएं। संक्रमण धातुएं इसलिए बोला जाता है इनको, ध्यान रखना, ताकि ये डी मतलब जो है एस और पी के बीच में आता है।
अब एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है तुमसे, मैं वो भी बताता हूं। ये जो ग्यारहवें वर्ग की धातुएं हैं ना, ये सब धातुएं कॉपर, एजी, एयू, ये जो ग्यारहवें वर्ग की धातुएं हैं इनको हम लोग एक और नाम भी देते हैं, ध्यान रखना, इनको बोला जाता है सिक्का धातुएं। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि बताइए सिक्का धातुएं कौन सी है, तो आप बताना कॉपर, एजी और एयू, ग्यारहवें वर्ग में आते हैं ये सब, ठीक है। अच्छा आगे देखिएगा, पी ब्लॉक एलिमेंट में आपको पता होना चाहिए ये जो लास्ट वाला अठारहवां वर्ग है, अठारहवां वर्ग, अठारहवें वर्ग को हम लोग शून्य समूह भी कहते हैं। और यही वाली कह सकते हो जो गैसें बनती हैं इनको नाम देते हैं हम लोग नोबल गैसें। तो अठारहवें वाले को नोबल गैस कहो या अट्री गैस कहो, एक ही बात है, ठीक है। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना, किसी तरह का कोई डाउट हो तो बता देना, ठीक है। ओके, अब इसी तरह से फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए, ठीक। अब मैं और कुछ बातें बताता हूं। आपने नाम सुना होगा एटॉमिक साइज का, मैं एटॉमिक साइज वगैरह अलग से आपको बताता हूं। बस आप ये ध्यान रखना, जब भी कभी आपसे periodic table पूछी जाए तो आप लोगों को ये सब चीजें तो याद होनी चाहिए। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, उसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कुछ चीजें और आपको समझ में आनी चाहिए। देखो मैं बता देता हूं, एक मिनट, एक मिनट और बस रुक जाइए। जब भी कभी आपसे periodic table का शेप पूछे तो कहना periodic table का शेप कुछ ऐसे था, कुछ ऐसे था, बस बस इतना याद रखो। और यहां पर याद करना, यहां पर था सिक्स एफ और यहां पर था सेवन एफ, बस ये याद रखना। इसके बाद मैंने आपको बताया कि यहां पर इस तरीके से पहले आपके दो एलिमेंट हो जाएंगे, है ना। उसी तरीके से कह सकते हो यहां पर आठ एलिमेंट हो जाएंगे। इस तरीके से आपको ये पी ब्लॉक एलिमेंट, सॉरी ये एस ब्लॉक एलिमेंट, ये डी ब्लॉक एलिमेंट और ये तुम्हारा पी ब्लॉक एलिमेंट, ठीक है। इनकी मैं संख्या अभी पूरी बताता हूं, ठीक है। तो पहले आप लोगों को इतनी बात समझ में आनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, क्या बढ़ेगा क्या घटेगा मैं एक एक क्वेश्चन में आपको बताऊंगा। फिलहाल बस एक हल्का सा आइडिया लगाई रखिए, मैं सारी चीजें बताता हूं, है ना। चलो अब हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और एक एक करके देखिए ना, सारे क्वेश्चन पढ़ते हैं और हर क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन को समझते हैं कि हर क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन क्या होनी चाहिए। बस आप देखते जाइए, हर क्वेश्चन को आपको कायदे में समझ में आएगा, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल गौतम संदीप, बस एक मिनट रुक जाइए, उस तरह का एक क्वेश्चन आने दीजिए, मैं फिर पूरी बात उसी में आपको समझा दूंगा, ठीक है। बताओ, आधुनिक आवर्त सारणी की खोज किसने की है, है ना। जब भी कभी आपके आधुनिक आवर्त सारणी की खोज आएगी तो आपका जवाब जाएगा मोजले के साथ। देखो भैया, मोजले ने जब खोज की थी तो ये 1913 में खोज की थी। जब मोजले ने खोज की तो ध्यान रखना इन्होंने क्या किया कि आवर्त सारणी में 18 वर्ग बनाए और 7 आवर्त बनाए, 7 आवर्त बनाए, ठीक है ना। और इनकी जो मोजले की खोज थी ये भी ध्यान रखना, ये परमाणु क्रमांक पे आधारित थी, परमाणु क्रमांक पर आधारित थी मोजले की खोज।
ठीक है। अब 118 में क्या क्या है मैं आपको थोड़ा हिंट दे दूं। अगर आपसे कहा जाए 118 में बताइए जरा सर कितनी धातुएं हैं, कितनी अधातुएं हैं और कितने कह सकते हो उपधातुएं हैं, तो उपधातु की संख्या होती है 7। पहले तो इधर रखना, 7 तुम्हारी उपधातु होती है, 7 तुम्हारी उपधातु होती है, ठीक है। इक्यानवे तुम्हारी धातु होती है, इक्यानवे धातु होती है, और जबकि 20 तुम्हारी अधातु होती है। तो अगर तुमसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए आवर्त सारणी के 118 में इक्यानवे धातु हैं, 7 उपधातु हैं और 20 तुम्हारी अधातु है। ये जो उपधातु होती है ना, ये कहां कहां से उपधातु आती है इसको भी आपको समझ ये उपधातु समझना जरूरी है। आपको बता दें आवर्त सारणी में जब आप लोग जाओगे, मैं उपधातु बता रहा हूं, सबसे पहले यहां पर मिलेगा बोरान, फिर सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम, है ना, ऐसे विटर्ण में जाना है आप लोगों को। फिर आएगा आर्सेनिक, आर्सेनिक के बाद आएगा पोलोनियम। कितने हो गए तुम्हारे? 5 हो गए। इसके बाद तुम्हारा कह सकते हो टीई आएगा यहाँ पर, और एक और लास्ट में आपकी धातु आती है, उसका नाम है आपका, अच्छा यहाँ पर एंटीमनी है, एंटीमनी, और यहाँ पर पोलोनियम। ये विटर्ण में जो आता है, ध्यान रखना यही विटर्ण में कहलाती है 7 उपधातु। अब मैं एक छोटी सी बात बताऊं, अगर ये तुम्हारी उपधातु है तो कई बार क्वेश्चन आता है उपधातु के इस तरफ क्या मिलेगा, तो ध्यान रखना उपधातु के इधर धातुएं मिलती हैं, जबकि उपधातु के राइट साइड में जाएंगे तो आपको अधातुएं मिलती हैं। तो क्या मिलती है? अधातुएं मिलती है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि विटर्ण में कौन है, तो विटर्ण में ध्यान रखना उपधातु है, और उपधातु के लेफ्ट साइड में धातुएं हैं और राइट साइड में अधातुएं हैं, ठीक है। तो आंसर तुम्हारा मोजले के साथ जाएगा। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है? किसी को कोई डाउट हो तो जल्दी से बता दीजिए, फटाफट जल्दी से बता दीजिए। अब मैं एक छोटी सी बात और आपको बता दूं, 118 में आप लोगों को कई बार पूछा जाता है गैसीय तत्व कितने हैं, लिक्विड तत्व कितने हैं और सॉलिड तत्व कितने हैं। सॉलिड तो ध्यान रखना 118 में लगभग जो है 11 गैसीय तत्व हैं, लिक्विड तत्व लगभग 6 हैं, ठीक है। और आपको बता दें लगभग 86 के आसपास तुम्हारे सॉलिड है। गैसीय तत्व तो आप हाथ में देख सकते हो, helium, neon, argon, argon, krypton, xenon, radon, 6 हो गए। 6 के बाद आप कह सकते हो एक और गैसीय तत्व आपको याद होना चाहिए, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, है ना, क्लोरीन है, फ्लोरीन है। इस तरीके से 11 गैसीय तत्व होते हैं। लिक्विड तत्व भी होते हैं, ब्रोमीन एक लिक्विड होता है, Hg लिक्विड होता है। इस तरीके से टोटल 6 लिक्विड धातुएं होती हैं, 86 सॉलिड होते हैं। अब आप कहोगे कि सर टोटल तो 118 नहीं हुआ, मैं मुझे पता है बिल्कुल नहीं हुआ। बहुत सारी ऐसी धातुएं हैं जो अभी अननोन है, जिनके बारे में पता ही नहीं चल पाया, तो उनके बारे में आपसे कभी नहीं पूछा जाएगा। इसलिए सॉलिड, लिक्विड और गैसी।
बोलो क्लियर है ना? हाँ बहुत सारी धातु है, वही मैंने बताया, बाकी आपका अभी अननोन है, अननोन होने की वजह से हम लोगों को उसके बारे में पता ही नहीं है, ठीक है। चलिए अब मैं एक छोटी सी बात और आप ये ये पहले स्क्रीनशॉट ले लेना भैया। चलो मैं आगे वाले क्वेश्चन में समझाता हूं अब इसको, अगले वाले क्वेश्चन में, जैसे ही वाले क्वेश्चन में समझा देता हूं। बताइए आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या कितनी है? The number of periodic table in modern periodic table, मतलब आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त हैं? तो आधुनिक आवर्त सारणी में मैंने बताया सात आवर्त है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां और सातवां, ये सात आवर्त है टोटल, ठीक है। आपको पता है पहले आवर्त में कितने तत्व मिलेंगे? तो पहले आवर्त में दो तत्व है, ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन है, थोड़ा गौर से देखिए, एक हाइड्रोजन और उधर हीलियम। उसके बाद दूसरे आवर्त में आठ, तीसरे आवर्त में आठ, चौथे आवर्त में अठारह, पांचवें आवर्त में अठारह, छठवें आवर्त में बत्तीस और सातवें आवर्त में बत्तीस। तो ये सारे तत्वों की संख्या है। अब मैं आपको परमाणु क्रमांक भी बताता हूं। देखो जो पहले आवर्त में दो तत्व है ना, ये दो तत्व कौन कौन से हैं? उन एक तत्व में यानी परमाणु क्रमांक एक से लेके दो तक, एक से लेके दो तक, मतलब हाइड्रोजन और हीलियम, ये पहले आवर्त में आता है। अब दो हो चुका खत्म, तो तीन से लेकर आठ और जोड़ दीजिए दो में, तो इसका मतलब तीन से लेकर दस। अगर परमाणु क्रमांक तीन से दस है तो वो दूसरे आवर्त में आएगा। तीसरा देखिए, अब ग्यारह से लेकर अठारह, ये तीसरे आवर्त में आएगा। अगला नंबर देख लेते हैं, अब उन्नीस से स्टार्ट हो रहा, अब अठारह जोड़ना पड़ेगा। देखो अभी आपने आठ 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 जोड़ा, अब अठारह जोड़िए, उन्नीस से लेकर छत्तीस तक, ये तुम्हारा चौथे आवर्त में आएगा। उस ये उन्नीस सौ छत्तीस बड़ा इंपॉर्टेंट है, पता है क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि उन्नीस के बाद पोटेशियम के बाद जैसे ही कैल्शियम आ जाता है, स्कैंडियम आ जाता है, टाइटेनियम आ जाता है, वेनेडियम आ जाता है, क्रोमियम आ जाता है, बहुत पूछा जाता है, ये सब चौथे आवर्त में आते हैं। अब इसके बाद देखिए सैंतीस से लेकर, अब आप फिर से इसमें अठारह जोड़ दीजिए, मतलब चौवन, सैंतीस से लेकर चौवन तक, इधर पांचवें आवर्त में आएंगे। अब चौवन के बाद पचपन आ जाएगा ना, पचपन से लेकर, बहुत ध्यान सुनना, पचपन से लेकर फिर आप इसमें बत्तीस जोड़िए, तो बत्तीस जोड़ा जाएगा छियासी, तो पचपन से लेकर छियासी तक हमारे छठवें आवर्त में आएंगे, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर हो रही ना? और मैं आपको बता दूं, बहुत ध्यान से सुनना, छियासी के बाद सत्तासी, सत्तासी से लेकर कह सकते हो, फिर आप बत्तीस जोड़ोगे छियासी में एक सौ अठारह, एक सौ अठारह कह सकते हो, ये तुम्हारे तत्व आएंगे सातवें आवर्त में। बड़ा आराम से समझो। अब तुमसे कई बार तुमसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है, अब बहुत ध्यान से सुनना, यहां से आवर्त सबको पता चल गया ना, ठीक है। हाँ बिल्कुल, मैं सारी चीजें आपको बताता हूं। बस मैंने कहा मेरे पास एक ऐसा परमाणु है, एक्स परमाणु है, जिसका परमाणु क्रमांक पचासी है।
मैंने कहा एक ऐसा तत्व X है जिसका परमाणु क्रमांक पचासी है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि बताइए ये पचासी कौन से आवर्त में है, ठीक है। तो आप जल्दी से मुझे बताओ पचासी कौन से आवर्त में है। तो कहोगे सर पचासी आ गया ना, तो पचासी देखो पचपन से छियासी के बीच आएगा। तो जल्दी से बताइए इसका जो आवर्त है वो तुम्हारा आवर्त छह हो जाएगा। ये बात सबको क्लियर हो रही नहीं हो रही, जल्दी बताइए, समझ में आया कि नहीं आया इतना, ठीक है। फिर से मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछूं, बताओ रे। मैंने कहा मेरे पास एक और तत्व है एक्स, ठीक है, इसका परमाणु क्रमांक है बानवे। आपका जल्दी बताइए इसका आवर्त कितना होगा। इसका परमाणु क्रमांक बानवे है, इसका मुझे आवर्त बताओ जल्दी से फटाक से। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दो भाई, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, जल्दी बताइए। अगर मैंने कहा परमाणु क्रमांक बानवे है तो इसका आवर्त मुझे बताइए कितना होगा। तो कहोगे सत्तासी से एक सौ अठारह के बीच पड़ेगा बानवे, आवर्त सर सात होगा। समझ पा रहे हैं ना। चलिए एक और सवाल मुझे बताइए जल्दी से। मैंने कहा मेरे पास एक परमाणु क्रमांक बत्तीस है, बत्तीस है, आप जल्दी से इसका आवर्त बताइए कितना होना चाहिए, इसका आवर्त कितना होना चाहिए जल्दी से बताइए। तो बत्तीस कहां से कहां के बीच में ले रहा, उन्नीस से छत्तीस के बीच में ले रहा। उन्नीस से छत्तीस रट लो, ये कई बार एग्जाम में आता है। ये जो बीस से तीस तक एलिमेंट होते हैं, उन्नीस से छत्तीस हमेशा जो है चौथे आवर्त में आएगा, फोर्थ आवर्त में आएगा। बताइए इतनी बात सबको क्लियर है। अब मैं एक छोटी सी बात आओ बताऊं, छठवें आवर्त में देखो पचपन से लेकर छियासी तक तत्व आए हैं, आए ना। तो जो पचपन से लेकर छियासी तक आए हैं इसी में पड़ जाती है तुम्हारी लेंथेनाइड श्रेणी। लेंथेनाइड श्रेणी अंठावन से लेकर इकहत्तर तक होती है और लेंथेनाइड श्रेणी में चौदह तत्व होते भैया, लेंथेनाइड श्रेणी में चौदह तत्व होते हैं, ठीक है। तो अगर तुम्हारा पचपन से छियासी है तो इसी के बीच में ही पड़ेगा अंठावन से इकहत्तर, तो अंठावन से इकहत्तर में चौदह तत्व। तो कोई पूछे कि अंठावन से इकहत्तर का एलिमेंट एस ब्लॉक एलिमेंट है कि पी ब्लॉक है कि डी ब्लॉक है कि एफ ब्लॉक है, तो अंठावन से इकहत्तर जब भी कभी मिले तुरंत उसको एफ ब्लॉक कर देना, ठीक है। उसी तरीके से सत्तासी से एक सौ अठारह सातवें आवर्त के तत्व है, सातवां आवर्त ऊपर भी था नीचे भी था। लेकिन अगर यही तुमसे पूछा जाता कि नवासी से लेकर एक सौ तीन, नवासी से लेकर एक सौ तीन, देख लो नवासी से लेकर एक सौ तीन चौदह एलिमेंट है टोटल, तो ये भी तुम्हारा कह सकते हो आपका एफ ब्लॉक एलिमेंट है। लेकिन अंठावन से लेकर इकहत्तर तक की सीरीज कहलाती है लेंथेनाइड श्रेणी, जिसको आप सिक्स एफ सीरीज भी कहते हैं। नवासी से लेकर एक सौ तीन की सीरीज कहलाती है एक्टेनाइड सीरीज, जिसको आप सेवन से लेकर सेवन एफ भी कहते हैं।
बोलो, इतनी बात सबको क्लियर हुई? यहां तक कोई डाउट हो तो जल्दी से बताइए, अगला क्वेश्चन बढ़ा जाए। तो फिलहाल इसका आंसर क्या होगा? आवर्त की संख्या सात है और हर आवर्त में तत्व पूछे जाए तो आपका आंसर ये होगा। और अगर उनके परमाणु क्रमांक पूछे जाए कि पहले आवर्त में कितने से लेकर कितने तक रहेंगे, आपको याद होना चाहिए। नमस्कार नमस्कार, ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जल्दी से बताइए, इसका आंसर दीजिए। आज तक हमें 118 तत्व ज्ञात है, इसमें से जल्दी से बताइए प्राकृतिक क्या होगा, बताइए जल्दी से। हमें आज तक 118 तत्व ज्ञात है, इसमें से प्राकृतिक कितने हैं? वैसे मैं आपको बता दूं 118 तत्वों में से अब हम लोग जो प्रकृति से प्राप्त कर चुके हैं वो अंठानवे हैं, जबकि 20 जो है वो अभी भी हम लोग लैब में बनाते हैं। तो आप इसका सही आंसर अंठानवे बताना। कुछ सालों तक इसका आंसर चौरानवे चलता था, देखो बहुत सारे लोग चौरानवे दे भी रहे हैं, लेकिन चौरानवे अब तक तो नहीं है, हमने बहुत सारे और भी नए तत्व प्रकृति से खोज लिए हैं, ठीक है, बिल्कुल। तो अंठानवे जो दे रहे हैं उनका आंसर सही है। चौरानवे मैंने बताया कि आप लोगों को चौरानवे भी पढ़ाया गया होगा, लेकिन अब चौरानवे सही नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। चलो इसको लगा के देखिए, आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है, बताइए जल्दी से। आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है? थोड़ा एक बार दबा के शेयर करो पहले, जल्दी सौ क्रॉस हो जाए। तो देखो पहला दूसरा, ये पहला वर्ग है, ये दूसरा वर्ग है, फिर ध्यान रखना तीन से लेकर पूरा बारह वर्ग तक, फिर आप क्या कह सकते हो इसके बाद आ जाएगा तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, ठीक है ना। तो टोटल कितने वर्ग है? अठारह। अब मैं आपको थोड़ी सी बातें बता दूं इसके बारे में। जो पहला और दूसरा वर्ग होता है ये सर एस ब्लॉक एलिमेंट होता है, एस ब्लॉक एलिमेंट होता है पहले से दूसरा, लेकिन पूरा तीन से लेके बारह तक, तीन से लेके बारह तक ये पूरा, ये पूरा होता है डी ब्लॉक एलिमेंट, ये पूरा होता है डी ब्लॉक एलिमेंट। क्लियर करते हैं ना, थोड़ा सेशन को शेयर कर दो, मजा आ रहा हो तो। और तेरह से लेके पूरा अठारह ये होता है पी ब्लॉक एलिमेंट, ये होता है पी ब्लॉक एलिमेंट। इनकी संख्या याद है कि नहीं याद है बताओ? एस ब्लॉक एलिमेंट की संख्या कितनी है? मैंने बताया था पहले आवर्त में होती है सात, पहले वर्ग में सात और दूसरे वर्ग में छह। तो एस ब्लॉक एलिमेंट आपका तेरह होते हैं, एस ब्लॉक एलिमेंट कितने होते हैं? तेरह। जबकि अगर मैं पी ब्लॉक एलिमेंट की बात करता हूं तो पी ब्लॉक एलिमेंट की संख्या होती है सैंतीस, पी ब्लॉक एलिमेंट की संख्या सैंतीस, और सैंतीस और तेरह पचास, पचास में से दस कम कर दो, <laughs> डी ब्लॉक एलिमेंट चालीस। और इसी के नीचे ऐसे दो सीरीज और होती है, एक सिक्स एफ दूसरी सेवन एफ, जिसको आप लैंथेनाइट और एक्टिनाइट सीरीज कहते हैं। दोनों में चौदह चौदह होते हैं, तो यहां तत्वों की संख्या हो जाएगी अट्ठाईस, ठीक है। तेरह सैंतीस पचास, पचास चालीस नब्बे और नब्बे और अट्ठाईस एक सौ अठारह।
तो बताइए जल्दी से, ये बात भी आप सबको क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई, जल्दी से मुझे बताइए पहले फटाक से। मैं मैं बहुत अच्छी अच्छी चीजें आपको आज सॉल्व कराऊंगा, लेकिन फिलहाल बताइए जल्दी से ये चीजें क्लियर हुई नहीं क्लियर हुई सबको? सबको एक बार समझ में आ रहा हो तो मुझे इशारा कर दो भैया, थम्स अप करके बता दो समझ में आ गया हो तो। चलो क्वेश्चन नंबर पांचवा बताइए, आधुनिक आवर्त सारणी में जो भी तत्व है वो किस क्रम में अरेंज है, है ना। मैं देखो मैं हर क्वेश्चन को कोशिश करूंगा कि हर चीज आपको समझ में आए, है ना। जैसे कि आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में मैंने पूरा बता दिया, अब मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रखिए कि आधुनिक आवर्त सारणी में जो तत्व है ना सर, वो परमाणु क्रमांक के आधार पर है। किसके आधार पर है? परमाणु क्रमांक के आधार पर है, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको मेंडलीफ की आवर्त सारणी के बारे में थोड़ा समझा दूं। जब मेंडलीफ ने आवर्त सारणी, अच्छा पहली आवर्त सारणी मेंडलीफ ने ही दी थी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी का जो आधार था वो परमाणु भार था, पहले आपको ये याद होना चाहिए। अच्छा आपको पता है कि आधुनिक आवर्त सारणी में 18 वर्ग थे और 7 आवर्त थे, 7 आवर्त थे, बोलो क्लियर है ना। अब मुझे कोई बताए ना, मेंडलीफ की जब आवर्त सारणी बनाई थी तो उसमें कितने वर्ग कितने आपके आवर्त थे। तो ध्यान रखना, जब मेंडलीफ ने आवर्त सारणी बनाई थी वो जो बीच का डी ब्लॉक एलिमेंट था ना उसको गायब ही कर दिया था। तो पहला दूसरा और डायरेक्ट तेरहवें को ही 3 माना था, जिसकी वजह से ध्यान रखना उन्होंने जो है कितना आपको बोला था, 8 वर्ड बोले थे अपनी आवर्त सारणी में और 7 आवर्त बोले थे। बोलो क्लियर है ना? जल्दी बताइए फटाफट, जल्दी से बताइए। ओके आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छठवां, इसको लगा के देखिए, इसको लगा के देखिए जल्दी से और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए। हाँ अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा, जवाब दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल, तत्व ग्यारहवें समूह में और चौथे आवर्त में, याद करो मैंने आपको पहले ही बता रखा, चौथा आवर्त सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है तुम्हारे एग्जाम के नजरिए से, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 19 से लेकर 36 तक के, 19 से लेकर 36 तक के जितने भी तत्व आते हैं वो सब चौथे आवर्त में आते हैं, इस बात को पहले समझ लो। 19 से लेकर 36 तक के जितने भी तत्व आते हैं वो सब चौथे आवर्त में आते हैं, है ना। तो सर चौथा आवर्त है तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? कैल्शियम होना चाहिए, क्रोमियम होना चाहिए, तांबा होना चाहिए कि सीजियम होना चाहिए? लेकिन इन्होंने बोला है ग्यारहवां समूह, ग्यारहवां समूह। अब ये ग्यारहवां समूह कैसे है सर? पहला समूह ये रहा, दूसरा ये रहा, और उसके बाद कह सकते हो आपके ग्यारह समूह। अच्छा ग्यारहवें समूह में एक धातु आती है, याद आ गया, याद करो मैंने आपको अभी क्लियर किया था, ग्यारहवें समूह में सिक्का धातुएं थी।
सिक्का धातुएं थी, थी ना? और सिक्का धातुएं कौन सी थी? कॉपर था, एजी था और एयू था। तो आंसर जो है किसके साथ चला जाएगा सर? कॉपर के साथ चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताइए। अब मैं आपको एक चीज आपको समझा दूं थोड़ा सा, ये चीज जो है ना आप लोगों की बड़ी काम में आएगी, क्योंकि ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। मैं थोड़ा सा एक बात बता दूं आपको, सुनो, देखो स्टैंडियम, स्टैंडियम का पता है ना, इक्कीस होता परमाणु क्रमांक, स्टैंडियम हो गया, टाइटेनियम हो गया, वेनेडियम हो गया, वेनेडियम हो गया, क्रोमियम हो गया, बहुत ध्यान से सुनना, क्रोमियम के बाद मैग्नीज हो गया, आयरन हो गया, छब्बीस, सत्ताईस किसका होता है, जल्दी से बताइए मुझे कमेंट करके फटाफट बताइए, सत्ताईस किसका होता है, ठीक है। तो सत्ताईस होता है तुम्हारे कोबाल्ट का, कोबाल्ट हो गया, निकेल हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया। ये वो एलिमेंट है जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये वो एलिमेंट है। बोलो क्लियर है। यहां पर तुम्हारा कैल्शियम होगा और यहां पर तुम्हारा कह सकते हो पोटेशियम होगा। बहुत ध्यान सुनना, ये ये एलिमेंट मैंने एक ही आवर्त के एलिमेंट लिखे और ये पूरा का पूरा आवर्त है चौथा आवर्त। कौन से आवर्त है सर? चौथा आवर्त है, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनना सर, ये तुम्हारा पहले वर्ग का तत्व है, ये दूसरे वर्ग का है। अब स्टैंडियम सुनो, स्टैंडियम जो है ये तीसरे वर्ग का तत्व आता है, टाइटेनियम चौथे का आता है, वेनेडियम पांचवे का आता है, क्रोमियम छठवें का आता है, क्रोमियम छठवें का आता है, मैग्नीज सातवें का आता है, है ना? उसके बाद आयरन आठवें वर्ग, आठवें वर्ग का तत्व है, नौवें वर्ग का तत्व है, दसवें वर्ग का तत्व है, ग्यारहवें वर्ग का तत्व है और बारहवें वर्ग का तत्व है। अब बहुत ध्यान से सुनना, इसे छोड़ दीजिए, इसका वैसे ज्यादा रोल नहीं है। मेन ये है परमाणु क्रमांक 21 से लेकर परमाणु क्रमांक आपका 30 तक, 21 से 30 तक, आप ऐसा समझो, वैसे होते तो 19 से 36 है, मैंने 21 से 30 ले लिया क्योंकि यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पूरे के पूरे चौथे आवर्त के तत्व होते हैं, लेकिन अगर तुम्हें इसमें वर्ड बताना हो, वर्ड वर्ड, तो आप क्रमशः जो है स्टैंडियम से शुरू करना और उसको 3 देना, क्योंकि कैल्शियम तो 2 में आ चुका होगा, कैल्शियम तो 2 में आ चुका होगा, 3 4 5 6 7 8। बोलो समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से पहले मुझे बताइए सब लोग, ठीक है। अब मैं इसको हटाने के बाद आप लोगों को एक छोटा सा प्रश्न पूछता हूं। जैसे मान लो कल तो सवाल में आ जाए कि निकेल का, आप यही सबसे ज्यादा आता भी है, निकेल का आवर्त बताओ और वर्ग बताओ। तो आवर्त बताना तो बहुत आसान है भैया, निकेल का आवर्त जो है 4 होगा, है। अब अगर तुमसे वर्ग पूछा जा रहा है तो निकेल का 28 होता है ना, तो 28 में बस 8 ले लो और 8 में 2 जोड़ दो, 8 में 2 जोड़ दो, क्योंकि शुरुआत वाले 2 तो हो चुके होंगे ना। तो बताइए निकेल का जो वर्ग हो जाएगा सर वो कितना हो जाएगा सर? हो जाएगा 10, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए ये बात सबको समझ में आई कि नहीं आई, है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं। जैसे कि मान लीजिए मैंने लिखा होता मैग्नीज, और मैग्नीज का परमाणु क्रमांक क्या होता है 25। आपको मुझे मैग्नीज का एक तो आवर्त बताना है जल्दी से, और मुझे मैग्नीज का वर्ग बताना है जल्दी से, जल्दी से बताइए फटाफट, आवर्त और वर्ग बताइए मैग्नीज का। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दो, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से शेयर कर दीजिए, क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन के प्रश्न यहीं से बनेंगे। आपसे पचास छप्पन का नहीं पूछा जाता, सब यहीं से पूछे जाते हैं, ठीक है। अब बताइए तो आवर्त क्या होना चाहिए, वर्ग क्या होना चाहिए? तो कहोगे आवर्त तो सर चार बताओ, मैंने बताया कि उन्नीस से लेकर पूरा छत्तीस चौथा आवर्त है, लेकिन वर्ग मेन इंपॉर्टेंट है। पच्चीस है ना तो पांच ले लो और पिछला वाला दो जोड़ दो, इसका मतलब सात, तो इसका आवर्त आपका चार होगा जबकि वर्ग हमारा सात होगा। अब सवाल में देखो किसका पूछा जा रहा था सर, सवाल में पूछा जा रहा था निटिलटा, ए सवाल में पूछा जा रहा था आपको ग्यारहवें समूह में कौन होगा, ग्यारहवें समूह में, ग्यारहवें समूह में और चौथे आवर्त में। तो चौथे आवर्त तो चलो ठीक है, लेकिन ग्यारहवां समूह तब बनेगा जब नौ दो ग्यारह और नौ मतलब उनतीस, तो आंसर जाएगा टॉपर के साथ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते, अगला क्वेश्चन देखिए। चलो इसको बताइए, ये तो आसान है भाई, ये तो आसान है, जल्दी से मुझे बता दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर कर दो, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और बताइए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होना चाहिए। फटाफट जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। ये देखिए मैंने आपको बताया आवर्त सारणी में ये जो सात एलिमेंट ऐसे होते हैं, ये ऐसे, यही सात एलिमेंट उपधातुएं कहलाते हैं और उपधातु को बोला जाता है मेटालॉइड, ऑप्शन नंबर सी। उपधातुएं में इस तरफ क्या होती हैं, ध्यान रखना, इस तरफ होती है धातुएं और इस तरफ क्या होती हैं अधातुएं। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। धातुओं की संख्या मैंने कितनी बताई, इक्यानवे है ना, इसके बाद ये सात और फिर ये तुम्हारा अधातुएं बीस, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं, बस समझते जाइए, बहुत अच्छे अच्छे चीजें मैं आपको बताऊंगा आज। इसको लगा देखिए, एक ही आवर्त में तत्वों के परमाणु क्रमांक में क्या समान होता है। दो तरह के प्रश्न बनते भैया, कहेगा कि एक ही वर्ड में, ये वर्ड है, और एक ही आवर्त में बताना है जल्दी से क्या समान होता है, ठीक है। बोलो क्लियर है, जल्दी से मुझे बताइए इसका करेक्ट आंसर। तो जब भी कभी एक ही वर्ड में पूछे, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, इसके लास्ट सेल में जो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो समान होते हैं। तो एक ही वर्ड में ध्यान रखना, जो चीजें सेम होती है उसका नाम है संयोजी इलेक्ट्रॉन, मतलब अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन।
सोडियम के अंतिम रो से एट है, सोडियम के नीचे पोटेशियम में एट है, पोटेशियम रूबिडियम के नीचे अंतिम सेल में एट है। लेकिन आवर्त में क्या सेम होते हैं? आवर्त में सेम होती है कक्षाओं की संख्या, कक्षाओं की संख्या। कक्षाओं की संख्या का क्या मतलब है मैं आपको बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनना। जैसे कि सोडियम का दो आठ एट, दो आठ एट, उसके बाद देखिए मैग्नीशियम दो आठ दो, एल्यूमिनियम दो आठ तीन। तो आप गौर से देखिए, गौर से दो आठ एट, तीन कक्षाएं, तीन कक्षाएं, तीन कक्षाएं, तीन कक्षाएं, तो ये सब एक ही आवर्त में होते हैं। तो सोडियम के बगल में होता है तुम्हारा, अब सोडियम इधर है, उसके बगल में मैग्नीशियम, फिर डी ब्लॉक एलिमेंट है ही नहीं, बीच में खाली है, इसकी वजह से खाली छोड़ देने के बाद फिर एल्यूमिनियम आ जाएगा, फिर वहां पर कह सकते हो सिलिकॉन आ जाएगा, एल्यूमिनियम के बाद यहाँ पर सिलिकॉन आ जाएगा, फास्फोरस, सल्फर, इस तरीके से। तो आपको समझ में आना चाहिए कि एक ही वर्ड में संयोजी इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं, एक ही आवर्त में आप क्या कह सकते हो कक्षाओं की संख्या। तो सही आंसर होगा आवर्त के साथ कोषों की संख्या, कोष कह दीजिए या कक्षाओं की संख्या कह दीजिए, ऑप्शन नंबर ए। बोलो सब लोग क्लियर है ना? हाँ, चलिए आगे बढ़ते। हर तरह के क्वेश्चन मिलेंगे दोस्त, मैंने हर तरह के क्वेश्चन लिए, हर तरह के क्वेश्चन लिए, आपको जरा सा भी सिंगल परसेंट भी डाउट नहीं होगा। चलिए बताइए जल्दी से इसका आंसर, ठीक है। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, बताइए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कितने कह सकते हो आवर्त होते हैं, आपको बताना है आवर्त और वर्ग, जल्दी से मुझे बताइए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कितने होते हैं। बिल्कुल बीच वाला गायब होता है, मैंने आपको बता रखा है। इन्होंने क्या पूछा, पहले क्या पूछा, पहले आवर्त सात, वर्ग आठ, बिल्कुल सात और आठ, ऑप्शन नंबर सी। चलिए बताइए जल्दी से इसका आंसर, फटाफट जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। आपके सामने अगला क्वेश्चन। हाँ थोड़ा एक बार सेशन को शेयर भी कर दीजिए, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, जल्दी से पहले एक बार सेशन को शेयर कर दो, फटाफट जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिए। अब यहां से देखिए न्यूलैंड का अष्टक नियम आ चुका है, आपको बताना है कि न्यूलैंड का जो अष्टक नियम है वो क्या था, है ना। तो न्यूलैंड के अष्टक नियम में यह बोला गया कि जो पहला तत्व होता है वो आठवें तत्व के बराबर होता है या समान गुण रखता है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, लिथियम, लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन है, अब इसके बाद आठवां तत्व कौन सा होगा, सोडियम। तो तीसरे के बाद आठवां तत्व या आप कह सकते हो ग्यारह। तो पहला जो परमाणु होता है।
वो उसके आठवें परमाणु के बराबर होता है, दूसरा नौवें के बराबर, तीसरा दसवें के बराबर, इस तरीके से। न्यूलैंड के आवर्त सारणी में दसवां किसके बराबर होगा? तो पहला आठवें मतलब आप बाद में आठवां, यहाँ आठवें का मतलब परमाणु क्रमांक आठवां नहीं है, पहला तत्व आठवें के बराबर होगा, दूसरा तत्व नौवें के बराबर होगा और तीसरा तत्व जो होगा वो दसवें के बराबर होगा। तो इसका सही आंसर होगा, दसवां पूछा है तो आंसर जाएगा तीसरे के साथ, ठीक है। यहाँ दसवें का मतलब भैया परमाणु क्रमांक नहीं है, इस बात को पहले समझ लेना। दसवां मतलब अगला दसवां, ठीक है। चलो इसको लगाइए, देखिए अब याला आंसर किसी बच्चे ने गलत कर दिया तो सही बता रहे हैं, सारा पानी फिर जाएगा, ठीक है। चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा एक बार सेशन में शेयर कर दो सब लोग। परमाणु संख्या सैंतीस से लेकर चौवन तक किस अवधि में आते हैं? तो मैंने अभी अभी आपको बताया था कि जो 18 से लेकर 18 से नहीं 19 से लेकर 36 तक थे वो चौथे आवर्त में थे, याद है ना। तो सैंतीस से लेकर चौवन तक यानी 18 और जोड़ दीजिए सर, ये पांचवें आवर्त के तत्व होंगे, ऑप्शन नंबर बी। देखा कितने सारे लोगों का सही आंसर आया, यस वेरी गुड। चार भैया नहीं है यार, चार कैसे दे रहे हो आप लोग, चार नहीं सही है ना। देखो ये सब मैंने अभी सिखाया भी आप लोगों को यार, अब तो गलत मत दीजिए। अरे अगर एक बार मुझे और बताना है तो बताओ, मैं बता दूं। एक बार मुझे बताना हो तो बताओ, मैं बता दूं। इसका आंसर दीजिए। पहले आवर्त में तत्व होते एक से दो परमाणु क्रमांक वाले, दूसरे आवर्त में होते तीन से दस, तीसरे आवर्त में होते हैं ग्यारह से लेकर अठारह, चौथे आवर्त में होते उन्नीस से लेकर छत्तीस, पांचवें आवर्त में होते सैंतीस से लेकर चौवन, अरे अठारह और जोड़ दीजिए। उसके बाद छठवें आवर्त में होते पचपन से लेकर सत्तासी, चौवन और बत्तीस, छब्बीस, फिर सत्तासी से लेकर एक सौ अठारह, इस तरीके से होता है, है ना। चलो बताइए इसका आंसर। निम्नलिखित में कौन एक शून्य समूह का तत्व है? सर शून्य समूह का हो या अठारहवां समूह का हो, इसका आंसर जाएगा हीलियम के साथ, ठीक है। फ्लोरीन और क्लोरीन ये सत्रहवें वर्ग के तत्व होते हैं, सत्रहवें के वर्ग के तत्व होते हैं फ्लोरीन क्लोरीन। हाँ बिल्कुल, कब बताया सर? अभी थोड़ी देर पहले बताया। <laughs> चलिए इसको लगा के देखिए। क्वेश्चन नंबर तेरहवां बताइए, किस तत्व के परमाणु में कुल दो ठोस होंगे और संयोजकता चार इलेक्ट्रॉन की होगी? थोड़ा ध्यान से लगाना भैया इसका आंसर को, फिर बताइए ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हीलियम सबसे हल्की गैस है। मैं ए, पूरी तरीके से ये कोशिश करूंगा कि मुझे जो चीज जहां बतानी है मैं वहीं बताऊंगा, वो ज्यादा सही रहेगी, है ना। थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दो सब लोग। तो कुल दो ठोस होनी चाहिए और संयोजकता चार इलेक्ट्रॉन। देखो नाइट्रोजन की संयोजकता तीन होती है, एल्यूमिनियम की तीन होती है।
अरे ये तो गलत है ना आंसर, या तो ये जाएगा या तो ये। कार्बन देखो भैया दो कॉमा चार होता है, लेकिन सिलिकॉन होता है दो कॉमा आठ कॉमा चार। तो कोष इन्होंने कहा है दो होने चाहिए, देखो कोष दो होने चाहिए और संयोजकता चार, तो कोष दो इसमें नहीं है। सिलिकॉन में देखो एक दो तीन, तीन कोष हैं, जबकि कार्बन है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। देखो सबने बी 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 रह के जवाब दिया, कितने सारे लोगों गलत आंसर आया यार, क्या करते हो भैया। दो कोष होने चाहिए ना, सिलिकॉन में तीन कोष हैं, पहला दूसरा तीसरा। समझे कि नहीं समझे? सबने बी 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 दिया यार, गलत बात है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह बताइए, आधुनिक आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? बताइए आधुनिक आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? ठीक है बताइए, इसका आंसर दीजिए सब लोग, आधुनिक आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? तो वही चार block, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक, सब में तत्वों की संख्या जरूर याद रखना। एस ब्लॉक में होते तेरह, एस ब्लॉक में तेरह, पी ब्लॉक में सैंतीस, डी ब्लॉक में चालीस और एफ ब्लॉक में अट्ठाईस। ठीक है। अच्छा जो पहले एस ब्लॉक में तेरह होते ना, वो सात प्लस छह होते हैं, इस बात को याद रखना। तो चार ब्लॉकों में बांटा गया है, ऑप्शन नंबर ठीक है बिल्कुल एस पी डी एफ एकदम सही है। चलिए बताइए इसको, पंद्रहवां नंबर जवाब दो। एक ही समूह में, अब यह समूह का क्वेश्चन है, गलत मत करना, एक ही समूह में परमाणु संख्या में क्या समान होता है? मतलब तत्व यदि एक ही समूह में आ गए हैं, तत्व यदि एक ही समूह में आ गए हैं तो बताना है उनमें क्या समान होगा। कोशियों की संख्या, संयोजी इलेक्ट्रॉन, परमाणु संख्या या फिर परमाणु भार, बताओ जल्दी से। अच्छा इसकी पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, योगी फिजिक्स और कॉन्सेप्ट, योगी फिजिक्स कॉन्सेप्ट इस पे डाल दूंगा, है ना, आप इस पे ले लीजिएगा। तो मैंने एक ही समूह के लिए आपको बता रखा है संयोजी इलेक्ट्रॉन, जैसे कि लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रूबिडियम है, सीजियम है, फ्रांसियम है, हर एक के बाहरी कोष में एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, इन्हें संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी, यस। अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, बताइए आवर्त सारणी में कुछ आंतरिक संक्रमण तत्व कौन से होते हैं, बताना। अरे वाह बहुत बढ़िया सर। देखो मैं आपको बताऊं, जो एस ब्लॉक है, पी ब्लॉक है, डी ब्लॉक है, इनकी मैंने संख्या तो आप लोग को बता दी है, लेकिन एस ब्लॉक में दो एलिमेंट या दो वर्ड, पहला वर्ड दूसरा वर्ड, डी ब्लॉक। अब मैं आपको बताता हूं कि जो पहला वाला वर्ड होता है एस ब्लॉक का, इसको बोलते हैं हम लोग क्षारीय धातुएं, दूसरे वाले वर्ड को क्षारीय मृदा धातुएं, डी ब्लॉक को संक्रमण तत्व, लेकिन इन्होंने बोला है आंतरिक, आंतरिक संक्रमण तत्व एफ ब्लॉक एलिमेंट को कहते हैं। और एफ ब्लॉक एलिमेंट देखिए कितना है तुम्हारा, अट्ठाईस होते हैं तत्वों की संख्या।
Yes, option number D. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सत्रह इसको लगा के देखिए। आवर्त सारणी में सबसे अधिक और अब ये, ये वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, आवर्त सारणी में क्या घटता है क्या बढ़ता है, ठीक है, आवर्त सारणी में क्या घटता है क्या बढ़ता है, जल्दी बताइए आप, ठीक है। तो आवर्त सारणी का सबसे अधिक और सबसे कम क्वथनांक वाला तत्व पूछा जाए तो सबसे अधिक क्वथनांक होता है रखना टंगस्टन का लगभग 3450 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, और सबसे कम क्वथनांक होता है हीलियम का। इसको याद कर लो, सबसे अधिक क्वथनांक टंगस्टन और इसके बाद ये आपका कह सकते हो हीलियम, ऑप्शन नंबर डी। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़िए, क्वेश्चन नंबर अठारहवां लगाइए जल्दी से, थोड़ा ध्यान से लगाना क्वेश्चन नंबर अठारहवें को, फिर आंसर दीजिए ना, पढ़िए जल्दी से। और भाई थोड़ा एक बार सेशन को लाइक कर दो, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से पहले एक बार लाइक कर दीजिए, है ना, फटाफट जल्दी से एक बार दबा के शेयर करो पहले। आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा में कौन से तत्व हैं? तो ये है टेढ़ी मेढ़ी रेखा, ये है टेढ़ी मेढ़ी रेखा, याद है ना। तो टेढ़ी मेढ़ी रेखा में कौन से तत्व होते हैं? सर टेढ़ी मेढ़ी रेखा में उपधातुएं होती हैं, ऑप्शन नंबर सी। हम्म बिल्कुल। तो जिन बच्चों ने सी आंसर दिया है उनका आंसर सही है। और मैंने कई बार बता चुके सात उपधातुएं होती है। चलिए इसको लगा के देखिए जल्दी से, आवर्त सारणी के एस ब्लॉक में कितने तत्व होते हैं? आवर्त सारणी के एस ब्लॉक में कितने तत्व होते हैं? चौंतीस सौ बाईस होता है। अरे भैया लड़ाई करो रे क्या मुझसे, चौंतीस सौ बाईस और चौंतीस सौ पचास में <laughs> चलता है इतना दोस्त। चलिए आवर्त सारणी के एस ब्लॉक में तेरह एलिमेंट होते हैं, सात प्लस छह, सात प्लस छह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस लगाइए, बताओ जल्दी से इसका आंसर। हाँ इसका आंसर भी दीजिए। आधुनिक आवर्त सारणी में कुल धातु, उपधातु और अधातु। तो धातु मैंने बताया इक्यानवे, उपधातु सात और अधातु लगभग कितनी होती है बीस, इक्यानवे सात बीस, इक्यानवे सात बीस। अब जल्दीबाजी में ए और बी में कंफ्यूज मत होना, क्योंकि पहले धातु पूछिए, फिर उपधातु पूछिए, फिर अधातु पूछिए। ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते, इसको लगा देखिए, मात्र एक तत्व जिसके पास कोई न्यूट्रॉन नहीं है, मात्र एक तत्व जिसके पास कोई न्यूट्रॉन नहीं है।
हाँ वो कट इसलिए रहा होगा, कभी कभी इधर से उधर हो जाता है, है ना, कोई बात नहीं, अभी सही हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, जो तुम्हारा हाइड्रोजन होता है ना, वन एच वन, तो एक प्रोटॉन होता है, और अगर वन में से वन घटाओगे तो जीरो। तो हाइड्रोजन वह तत्व हो जिसके पास किसी तरह का कोई न्यूट्रॉन नहीं होता, ऑप्शन नंबर बी। चलो आगे बढ़ते, हाइड्रोजन की परमाणु त्रिज्या कितनी होती है, बताओ जल्दी से। हाइड्रोजन की एटॉमिक रेडियस बताइए जल्दी फटाफट क्या होती है, ठीक है, ओके। अभी देखिए ना बहुत सारे क्वेश्चन है, अभी देखते जाइएगा, हर क्वेश्चन में मैं आपको जहां पर जो क्वेश्चन आएगा उसकी एक्सप्लेनेशन आपको दूंगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन की जो परमाणु रेडियस होती है वो 36 पीएम, यहाँ पीएम का मतलब है पिकोमीटर, पिकोमीटर जो है ये हाइड्रोजन परमाणु की कह सकते हो रेडियस होती है 36 पीएम, ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल 36 एकदम सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23, आवर्त सारणी के सोलहवें वर्ग को क्या बोला जाता है, बताओ सोलहवें वर्ग को क्या बोला जाता है, फटाफट जल्दी बताइए। सोलहवां वर्ग पता है कौन सा है? वो ऑक्सीजन सल्फर वाला है, ऑक्सीजन सल्फर वाला है सोलहवां वर्ग, है ना। अच्छा मैं सबको बता भी सकता हूं, मैं भले ही तत्वों के, मैं लोग, मैंने देखा है कि लोग जो है फालतू में परेशान होते हैं कि तत्वों की संख्या रखते रहते हैं, ये है वो, अरे कुछ नहीं करो, दो आठ अठारह अठारह जोड़ते जाइए आपको पता चल जाता है। जैसे कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का आठ होता है ना, ऑक्सीजन का आठ होता है ना, फिर से आठ जोड़ दीजिए, ठीक है। ऑक्सीजन का कितना होता है आठ, सल्फर का कितना होता है भैया, ऑक्सीजन का दो कॉमा छह, अरे कुछ उल्टा हो गया क्या, चलिए बताते हैं इसको। ऑक्सीजन, हाँ मैं अभी बताता हूँ इसको निकालना, फिलहाल सोलहवें वर्ग में देखिए, तो सोलहवें वर्ग में ऊपर ऑक्सीजन है, नीचे सल्फर, इस तरीके से आएगा, है ना, दो कॉमा छह, हाँ ठीक है सही है। तो इस धातु को बोला जाता है चाल्कोजेन, चाल्कोजेन जो होती है वो सोलहवें वर्ग की धातुएं होती है, बिल्कुल सल्फर का सोलह होता है, हाँ सही है एकदम, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, इसको लगा देखिए, आवर्त सारणी के पी और डी ब्लॉक में क्रमशः कितने तत्व होते हैं, जवाब दीजिए। आवर्त सारणी के पी और डी ब्लॉक में, भैया सुरेश मैं सुनो इधर सुनो, तुमने जैसे तिरपन बोला है ना, तिरपन संजीत, ये तिरपन और छत्तीस ये बहुत कंफ्यूज करता है, लेकिन सही आंसर छत्तीस है। आप तिरपन बोल रहे हो ना, तो तिरपन नहीं सही आंसर है, इस बात को याद रखना, ठीक है। पी और डी ब्लॉक, तो पी ब्लॉक में बताइए कितने एलिमेंट होते हैं। पी ब्लॉक में मैंने आपको बताया होगा सैंतीस, और डी ब्लॉक में कितने बताए होंगे चालीस। तो इसका सही आंसर सैंतीस और चालीस के साथ जाएगा। अच्छा सैंतीस और चालीस दो आंसर में है भैया, सी में भी है और डी में भी है, कोई बात नहीं, सही कर लीजिएगा, ठीक है। तो सैंतीस और चालीस सही है। आप देखो भैया जो चालीस और सैंतीस दे रहे हैं वो उल्टा कंफ्यूज होकर गलत कर देंगे। चलो बताइए इसको, आवर्त सारणी का अंतिम तत्व कौन सा होता है? आवर्त सारणी का अंतिम तत्व कौन सा होता है? है ना, आपको याद है हीलियम, हीलियम का परमाणु क्रमांक मैं बताता हूँ। हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, आर्गन हो गया, क्रिप्टॉन हो गया, जीनॉन हो गया, रेडॉन हो गया, और लास्ट तत्व होता है ओजी। ओजी का कई बार <laughs> अब तो परमाणु क्रमांक पूछा जाता है, मैं बताता हूँ। हीलियम का दो, अब आठ जोड़ो दस हो जाएगा। अब आठ फिर से जोड़ो, पहले आठ जोड़ा है, फिर आठ जोड़ो अठारह, उसके बाद अठारह जोड़ो छत्तीस, छत्तीस, अब अठारह जोड़ा है ध्यान रखना, तो दो आठ दस आठ जोड़ा, फिर आठ जोड़ा, अठारह जोड़ा, अब फिर अठारह जोड़िए तो चौवन, अब बत्तीस जोड़िए छियासी, अब फिर बत्तीस जोड़िए एक सौ अठारह, तो दो आठ आठ बत्तीस बत्तीस अठारह अठारह बत्तीस बत्तीस जोड़ते जाए कीजिए, इस तरह से पता चल जाएगा। तो लास्ट एलिमेंट ओजी होता है ऑप्शन नंबर ए। और ये कौन से वर्ड में आता है सर? ये वर्ड में आता है अठारहवें वर्ड में, अठारहवें वर्ड में आता है ओजी। और सबसे लास्ट होने की वजह से देख लो आवर्त बन जाएगा इसका सातवां, तो सातवां आवर्त है और अठारहवां वर्ड है, ये सबसे लास्ट एलिमेंट होता है। ठीक है, चलो आगे देखिए, बताओ। हाँ, अब ये सवाल आ गया, अब मुझे इसमें बताना भी पड़ेगा आपको, ढेरों बातें बतानी पड़ेगी, ढेरों बातें बतानी पड़ेगी। ठीक है, चलिए अब अब मैं आपको फिर से थोड़ा सा थ्योरी बतानी पड़ेगी कुछ चीजें, है ना। चलो देखा बड़े ध्यान से, देखो ऊपर से नीचे आना मतलब वर्ड में नीचे आना, लेफ्ट से राइट जाना मतलब आवर्त में। ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना, मैं पहले कुछ बातें बता दूं। सबसे पहले आएगा साइज, साइज आएगा, फिर आएगा विद्युत धनात्मकता, फिर आएगा विद्युत धनात्मकता, धनात्मकता, फिर आएगा क्रियाशीलता, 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 फिर तुम्हारा आएगा धात्विक गुण, फिर तुम्हारा आएगा धात्विक गुण। ठीक है, लेकिन धात्विक गुण किसका? धातु का धात्विक गुण, धातु का धात्विक गुण। तो ध्यान रखना, ये जो मैंने आप लोगों को चार पांच टर्म पढ़ाए, ये चार पांच टर्म ये ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता है, ऊपर से नीचे आने पर बढ़ता है और लेफ्ट से राइट जाने पर घटता है, लेफ्ट से राइट जाने पर घटता है। ठीक है, अब ऊपर से नीचे आने पर बढ़ रहा है, इसीलिए पूछा जाता है कि सबसे बड़ा साइज किसका होता है। तो सबसे मैक्सिमम जो साइज होता है, मैक्सिमम साइज मैं लिख देता हूं, मैक्सिमम साइज। तो भाई देखो ऊपर से नीचे आने पर ये बढ़ा है, तो सबसे मैक्सिमम साइज नीचे वाले का हो जाएगा, यानी फ्रांसियम का हो जाएगा। अब सबसे मिनिमम साइज पूछा जाता, मिनिमम साइज और लेफ्ट से राइट जाने पर घट रहा है, तो यहां जो हो रहा हीलियम, भाई नीचे से ऊपर से नीचे और फिर बढ़ेगा, ऊपर से नीचे आने में बढ़ेगा, तो सबसे मिनिमम साइज तो भैया इसी हीलियम का हो जाएगा ना। तो मिनिमम साइज पूछा जाए तो आपको हीलियम, ठीक है। पहले बताओ ये बात सबको क्लियर हो रही, इतना बात सबको क्लियर हो रही ना, ठीक है। अब मैं आपको फिर से एक चीज और समझाने वाला हूं। एक होता है तुम्हारा विद्युत ऋणात्मकता यानी इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी, मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूं, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, विद्युत बंधुता या इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी। इसके साथ साथ आयनन क्षमता, आयनन क्षमता, ये दोनों, ये तीनों की तीनों चीजें ध्यान रखना साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। ये तीनों चीजें साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, मतलब ये है कि जहां साइज ज्यादा होगा वहां ये कम होगा, ठीक है। या फिर ये कह सकते हो कि जो आपने पढ़ा उसका उल्टा, ठीक है। अब यहां से भी क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन बनेगा कि बताइए सबसे ज्यादा विद्युत धना, विद्युत ऋणात्मकता तत्व कौन होता है। तो सबसे ज्यादा जो विद्युत ऋणात्मकता दिखाता है यानी इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी दिखाता है, वो दिखाता है तुम्हारा फ्लोरीन। फ्लोरीन के पास सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी होती है, सबसे ज्यादा। लेकिन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन बंधुता पूछा जाए यानी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पूछी जाए तो क्लोरीन बताना है, ठीक है। और सबसे ज्यादा आयनन क्षमता पूछी जाए, एनाइजेशन पूछा जाए कि सबसे ज्यादा एनाइजेशन किसका होता है, तो आपको हीलियम बताना है। सबसे ज्यादा एनाइजेशन हीलियम के पास होता है, इस बात को याद रखना। तो ये मैंने इन तीनों के बारे में मैक्सिमम वाला पॉइंट बताया है, मैक्सिमम वाला पॉइंट बताया है, ठीक है। चलिए अब सवाल को देखते हैं। न्यूनतम विद्युत ऋणात्मकता सीजीएम की होती है, अब देखते ही सही है, तो भैया विद्युत ऋणात्मकता ऊपर से नीचे आने पे घटेगी और लेफ्ट से राइट जाने पे बढ़ेगी, तो न्यूनतम तो सीजीएम की हो जाएगी। अब कई बार हम लोग सीजीएम इसलिए बता देते हैं क्योंकि जो फ्रांसियम होता है वो तुम्हारा एक ऐसा एलिमेंट होता है जो रेडियो एक्टिव में आ जाता है, इसलिए केवल। तो ये आंसर सही है। विद्युत ऋणात्मकता, उच्चतम विद्युत ऋणात्मकता सर फ्लोरीन की होती है, बिल्कुल सही। सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मकता फ्लोरीन की, लेकिन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पूछा जाए, बंधुता पूछा जाए, फ्लोरीन की बताना है, सर ये भी सही है। उच्चतम आयनाइजेशन पावर हीलियम, सर ये भी सही है। आंसर ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। ये बताओ जल्दी से बताइए सबको, ये बात सबको क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई? फटाफट जल्दी से मुझे बता दो, ठीक है। ओके आगे बढ़ा जाए। चलिए स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए एक बार, ये देखिए मैं हट दिया। हाँ आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27। अब इसी तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, इसी तरह के क्वेश्चन मिलेंगे। देखो जल्दी से क्वेश्चन नंबर 27 को पढ़िए, जवाब दीजिए।
बताओ। आवर्त सारणी में इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, अब ये बताओ इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है? ऊपर से नीचे आओ तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटती है, लेफ्ट से राइट जाइए तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है। टोटल इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में पूछा है, इलेक्ट्रॉन बंधुता के बारे में पूछा है। <laughs> बोलो बात सब क्लियर है ना? अच्छा, इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे ज्यादा किसकी होती है? तो इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे ज्यादा होती है क्लोरीन की, और इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे कम किसकी होती है? आर्गन की होती है। अटली डैश होती है इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे कम होती है। चलो देखो, तो सामान्यतः आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, अच्छा क्या बोलना है, गलत पूछा जा रहा है, बाएं से दाएं जाने पर घटती है, बाएं से दाएं जाने पर बढ़ती है, सर ये गलत है, बिल्कुल गलत है, घटती बोला। आवर्त में बाएं से दाएं जाइए, बाएं से दाएं जाइए बढ़ती है, सर ये सही है। समूह में ऊपर से नीचे आइए घटती है, सर ये सही है। किसी आवर्त में अक्रिय तत्व की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सबसे कम होती है, ये भी बात आपकी सही है, ठीक है। ये बात पता क्यों सही है, मैं आपको बता दूं, कुछ लोग इसका अपवाद मानेंगे कि लेफ्ट से राइट जाने पे बढ़ रही है तो सबसे ज्यादा तो अक्रिय डैश की होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता भैया। अक्रिय डैश पूरी तरह से इनर्ट होती है, इनमें इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की पावर ही नहीं होती, तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे कम होती है, और सबसे कम में भी किसकी टर्म होती है? आर्गन की टर्म होती है। तो सर सारे पार्ट सही है, सिर्फ एक गलत है और यही वाला इनसे पूछा गया है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बोलो क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, इसको लगा के देखिए अब। हाँ ये ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये बड़ा अच्छा सवाल है, इसमें भी थोड़ा मैं आपको एक चीज बताऊं पहले, ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखिए भाई ये सवाल कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। हाँ कब तक चलेगी क्लास भैया? सौ क्वेश्चन है यार, मुझे पूरे सॉल्व कराने। यहाँ पर n माइनस कर लेना, ये n माइनस है, n minus n double minus n triple minus में विद्युत ऋणात्मकता बतानी है, ठीक है, क्या होनी चाहिए पहले समझो। मैं पहले आपको साइज बताता हूं। देखो आपने साइज जो है पढ़ लिया, लेकिन मैं आपको आपको प्लस और माइनस के साथ साइज बताता हूं। जैसे नाइट्रोजन है, अब नाइट्रोजन के साथ देखो ट्रिपल माइनस भी लगा हुआ है, नाइट्रोजन के साथ डबल माइनस भी लगा हुआ है, और नाइट्रोजन के साथ सिंगल माइनस भी लगा हुआ है। ज्यादातर जब भी कभी आपके पास आयन आए और निगेटिव आयन आए तो सबसे बड़ा साइज एन ट्रिपल माइनस का होता है, उससे छोटा एन डबल माइनस का, फिर सबसे छोटा एन माइनस का। लेकिन अगर यही तुम्हारा पॉजिटिव में होता, पॉजिटिव में तो पॉजिटिव में उल्टा होता है। जैसे एल्यूमिनियम के लिए प्लस तीन, एल्यूमिनियम के लिए प्लस दो और एल्यूमिनियम के लिए प्लस एट, एल्यूमिनियम के लिए प्लस एट, तो सबसे बड़ा साइज प्लस तीन वाले आयन का होता है, ठीक है।
ठीक है, बोलो। नहीं नहीं सॉरी सॉरी, ये उल्टा हो गया ना, ये तो उसमें था, ये उसमें था, सॉरी सॉरी सॉरी, ये सही है। इसे देखिए, इसमें एल्यूमिनियम के लिए ये होता है। ऐसा होता क्या है, क्यों होता है, मैं रीजन भी बता सकता हूं आपको। तो आप लोगों को पहले ये बात याद कर लो, है ना। होता क्या है कि जब सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाता है ना, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच प्रतिकर्षण होने की वजह से साइज बढ़ जाता है, ठीक है। और इसमें कह सकते हो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर चल गया गया तो अट्रैक्शन फोर्स कम हो जाता है, इलेक्ट्रॉन का एक्स्ट्रा साइज कम हो जाएगा। ये पहले याद कर लो। अब देखो क्या इन्होंने इलेक्ट्रॉन विद्युत ऋणात्मकता पूछी है, तो मेरे भाई ये बताओ जरा, मैंने आपको बताया था विद्युत ऋणात्मकता जो होती है वो साइज की उल्टी होती है, साइज की उल्टी होती है। अगर साइज सबसे ज्यादा एक्स्ट्रा है, सबसे ज्यादा एक्स्ट्रा है तो विद्युत ऋणात्मकता सबसे ज्यादा एक्स्ट्रा हो जाएगी। तो आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। पहले बताओ जल्दी से ये बात सबको क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई, फटाफट जल्दी से बताइए। एक बार मुझे इशारा करके बता दो, थम्स अप करके बता दो, ये बात सबको क्लियर हुई कि नहीं क्लियर हुई। पहले तो आप साइज याद कर लो। और मैंने बताया जो विद्युत ऋणात्मकता होती है वो साइज की उल्टी होती है, अगर साइज सबसे ज्यादा एक्स्ट्रा है तो ठीक है। जल्दी बताइए, पहले सब लोग इशारा करके बताइए, ये बात सबको क्लियर हुई। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस लगाइए अब इसको। सामान्यतः आवर्त सारणी पे बाएं से दाएं जाने पर आयनीकरण ऊर्जा क्या होती है, है ना। अब ये तो आसान है, बाएं से दाएं जा रहे हैं और ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो आयनीकरण ऊर्जा, आयनीकरण ऊर्जा ऊपर से नीचे आने पर क्या होती है, घटती है, और बाएं से दाएं जाने पर बढ़ती है। और सबसे ज्यादा आयनीकरण ऊर्जा पूछी जाती तो हीलियम की होती है सबसे ज्यादा, और सबसे कम पूछा जाता तो फ्रांसियम कह देना या सीजियम कह देना, ठीक है। तो उन्होंने बाएं से दाएं पूछा है ना, तो बाएं से दाएं में बढ़ेगी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बताइए लेंथेनाइट और एक्टेनाइट श्रेणी कहां पर पाई जाती है? तो आसान है, जल्दी से मुझे आंसर दे दो क्वेश्चन नंबर तीस का, फटाफट जल्दी से आंसर दे दीजिए। थोड़ा भाई एक बार दबा के शेयर करो जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया। बताइए लेंथेनाइट एक्टेनाइट श्रेणी क्या होती है? सर ये एफ ब्लॉक एलिमेंट होते हैं, अंठावन से लेकर इठहत्तर और सत्तासी, अट्ठासी से लेकर एक सौ तीन, नहीं अट्ठासी नहीं, नवासी से लेकर एक सौ तीन। ऊपर वाली लेंथेनाइट, नीचे वाली एक्टेनाइट। लेंथेनाइट को सिक्स एफ और इसको सेवन एफ सीरीज भी कहते हैं, एफ ब्लॉक एलिमेंट। हाँ बिल्कुल, option number D is correct answer, yes. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीस नंबर, बताइए आवर्त सारणी में कुल गैसीय तत्व कितने हैं? आवर्त सारणी में कुल गैसीय तत्व कितने हैं? अब जल्दी से इसका आंसर दीजिए, अरे बताओ जल्दी से। तो मैंने आपको बताया था ग्यारह गैसीय तत्व हैं, ग्यारह गैसीय तत्व हैं, और लिक्विड तत्व पूछे जाते हैं यानी द्रव तत्व पूछे जाते हैं छह, छह। बोलो क्लियर है ना? हाँ, तो ऑप्शन नंबर आपका ग्यारह के साथ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बत्तीस, बताइए भूपट्टी पे सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है?
हाँ देखो भैया, जब भी कभी बात पृथ्वी की की जाएगी तो पृथ्वी में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है ऑक्सीजन। लेकिन ध्यान रखना ऑक्सीजन होता है अधातु, उसके बाद आता है सिलिकॉन, सिलिकॉन होता है तुम्हारा उपधातु, और उसके बाद आता है तुम्हारा एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम होता है धातु। मैंने आपको सात उपधातु बताई है, इक्यानवे ये, ये हाँ ये इक्यानवे बताइए धातु, और लगभग जो है बीस के आसपास बताइए अधातु आवर्त सारणी में। तो इसमें से सभी सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं, इसको लगाते देखिए क्वेश्चन नंबर तैतीस। इससे पहले सबसे पहले तत्वों को धातु और अधातु के क्रम में किसने वर्गीकृत किया था, जल्दी बताइए। देखो periodic table सबसे पहले दी थी मेंडलीफ ने, ध्यान रखना, कमियां थी दूर हुई, लेकिन ध्यान रखना धातु और अधातु को सबसे पहले वर्गीकृत किया था लेवेजियन, साइंस के यानी केमिस्ट्री के पिता भी माने जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, थोरियम का परमाणु क्रमांक कितना है? भैया थोरियम बहुत पूछा जाता है, मैं आपको बता दूं यूरेनियम बहुत पूछा जाता है और प्लूटोनियम भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है। थोरियम का ध्यान रखना नब्बे होता है, यूरेनियम का बानवे होता है और प्लूटोनियम का ध्यान रखना चौरानवे होता है। ये तीनों चीजें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा थोरियम। आगे बढ़ते हैं, इसको देखिए पैंतीस नंबर। हाँ अब ये सवाल देखो क्या है, आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर निम्नलिखित में कौन सी प्रवृत्ति असत्य है? देखो बाएं से दाएं जाना है तुम्हें, पहले बात समझो, तुम्हें बाएं से दाएं जाना है, ठीक है। धात्विक गुण, तत्वों की धात्विक प्रकृति घटती है। देखो जब भी कभी ऊपर से नीचे आए तो धात्विक प्रकृति बढ़ती है, ये घटती है, इसका मतलब ये सही है सर। तो जब तक इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है, देखो संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है, मैं आपको बताऊं कैसे, अगर आप एक ही वर्ग में हो तो संयोजी इलेक्ट्रॉन नहीं बदलेंगे, लेकिन जैसे जैसे आप यहां से वहां जाओगे तो संयोजी इलेक्ट्रॉन बदलेंगे, पहले एक फिर दो, इस तरीके से। परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉन को त्याग कर सकता है, इलेक्ट्रॉन त्याग कर सकता है। अरे ये सर गलत है, ये गलत है, ये गलत है। मैं आपको बता दूं, जब आप यहां से यहां जाओगे, जब एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन थे तो आसानी से त्याग कर सकता था। अब जहां अंतिम केस कोष में पांच छह सात हो जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन त्यागेगा नहीं, ग्रहण करेगा। सर ये गलत, ये टोटली गलत है। इसके ऑक्साइड अम्लीय होते हैं। हाँ यहां से यहां जाओगे तो आपको मिलेगी अधातुएं, और अधातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं, अम्लीय होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही है। अच्छा मैं आपको थोड़ा बताऊं, देखो धातु, धातु के अंतिम कोष में, अंतिम कोष में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होंगे।
अधातु, अधातु के अंतिम कोष में पांच, छह और सात इलेक्ट्रॉन होंगे। तो भैया धातु के अंतिम कोष में एक दो तीन है, इसलिए धातुएं क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन को त्यागती हैं, बाहर निकालती हैं, त्यागती हैं, है ना, लिख लेना। और अधातुएं जो है इलेक्ट्रॉन जो है ग्रहण करती हैं। ये एक गुण है धातु और अधातु का। धातुएं इलेक्ट्रॉन बाहर निकालती है जबकि अधातुएं इलेक्ट्रॉन अंदर निकालती है, ठीक है। <laughs> चलिए ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाभी जी की फोटो दिखा दो किसी दिन बोर्ड पर, ठीक, जय महाकाल। फोटो में क्या रखा है तुम्हें मिलवाने ले जाए ले रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस बताइए, लोहे को जंग से बचाने के लिए क्या मिलाते हो, है ना, लोहे को जंग से बचाने के लिए क्या करते हो, ठीक है भाई, बस सौ क्वेश्चन खत्म हो जाए, खत्म हो जाए क्लास। अगर आयरन को चाहिए कि जंग ना लगे तो उसमें जिंक की परत चढ़ा दो, और आयरन में जब जिंक की परत चढ़ाई जाती है तो उस क्रिया को बोलते हैं गैल्वनाइजेशन। एक और तरीका भी होता है, आयरन में आप क्रोमियम मिला दो तो भी जंग नहीं लगेगा, या तो क्रोमियम मिला दो या तो जिंक की परत चढ़ा दो। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते, स्टार्ट आंसर दीजिए। सैंतीस, थर्मोमीटर में कौन सी धातु प्रयोग की जाती है, तरल धातु प्रयोग की जाती है? बड़ा अच्छा सवाल है, बताओ। ओके थोड़ा भाई एक बार दबा के शेयर करो ताकि जल्दी से ये आंकड़ा 200 प्लस 150 प्लस भी पहुंचे, है ना। एक बार दबा के शेयर कीजिए और क्लास को पूरा देखिए के बाद आपको पता चलना चाहिए कि हाँ मेरे क्वेश्चन कॉन्सेप्ट क्लियर हुए कि नहीं क्लियर हुए। थर्मोमीटर में पारा इस्तेमाल होता है, एच जी बोलते हैं इसको, और इसका परमाणु क्रमांक 80 होता है, एच जी, है ना। बाकी और कोई चीज थर्मोमीटर में नहीं इस्तेमाल होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तीस बताइए। अब थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन अड़तीस को पढ़ना, फिर आंसर दीजिएगा, जवाब दीजिए जल्दी से, पढ़िए जल्दी से, बताइए क्वेश्चन नंबर अड़तीस का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फटाफट, है ना। आज कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप अपने क्लास में कैसी रही आज की क्लास। निम्न धातुओं में कौन सी कक्षीय तापमान पे द्रव होती है? देखो भैया, द्रव तुम्हारा ब्रोमीन भी होता है, द्रव तुम्हारा पारा भी होता है, लेकिन सवाल में धातु पूछा गया है जिसकी वजह से आंसर जाएगा पारा के साथ। ब्रोमीन भी लिक्विड है, लेकिन ब्रोमीन होती है अधातु, सवाल में धातु पूछी रही है, आंसर बी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, इसको लगाइए। धातु जिसके कुछ देर के लिए हवा में रखने पर वो बेसिक कार्बोनेट की परत चढ़ा लेती है, इसको बताइए। मतलब आपको वह धातु बतानी है जिसे आप खुली हवा में अगर रख दोगे तो उस पर कार्बोनेट की परत चढ़ जाती है, सर उसका नाम क्या होना चाहिए, ठीक है।
तो आपको बता दें, अगर जिंक है, नहीं, जिंक पे सल्फाइड की परत चढ़ती है, जिंक पे किसकी परत चढ़ती है? सल्फाइड की। और जिंक पे सल्फाइड की परत चढ़ती है, सॉरी चांदी पर, चांदी पर, और चांदी कैसी हो जाती है? हरी हो जाती है। लेकिन जो कॉपर होता है, हाँ, कॉपर पे कार्बोनेट की परत चढ़ती है, और कार्बोनेट की परत हो चढ़ जाने के बाद कॉपर हो जाता है हरा। इसे कॉपर का हम लोग ट्रोजन यानी कॉपर पर जंग लगना भी कहते हैं, है ना। तो आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। सी मत बताइए, अगर सी आपने जो आयरन होता है भैया वो वेरिएबल संयोजकता दिखाता है, कभी आपको दो दिखाएगा कभी तीन दिखाएगा। इसलिए कई बार एक क्वेश्चन भी आता है कि वेरिएबल संयोजकता दिखाने वाले कौन से तत्व होते हैं, तो आपका आंसर जाएगा D block element. D block element variable संयोजकता भी दिखाते हैं। चलिए इसको लगा के देखिए जरा, ठीक है दोस्त। चलो बताइए, लोहे या स्टील पर जिंक की पतली परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? गैल्वनाइजेशन। अगर आप जिंक की पतली परत चढ़ाते हो तो गैल्वनाइजेशन होगा, और गैल्वनाइजेशन में ध्यान रखना जिंक या आयरन पे जंग नहीं लगेगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ दिए, तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस बताइए, लोहे को जंग, लोहे के जंग का रंग गहरा नीला होता है, आपको बताना है, आपको बताना है लोहे में जंग का रंग गहरा नीला होता है, और सोना धातु को आरंभ भी कहते हैं, इनमें से कौन तुम्हारा सही है, है ना। मैं आपको बता दूं लोहे में जंग कैसे लगता है, जब तुम्हारा आयरन के साथ H2O मिलेगा, साथ साथ ऑक्सीजन भी मिलेगी, तो यही तीन चीज मिलाकर ध्यान रखना जंग का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। देखिए जब भी कभी लोहे में जंग लगता है, देखो चांदी में जंग लगता है तो काला होता है, कॉपर में लगता है हरा होता है, लेकिन लोहे में जब भी कभी जंग लगता है तो वो नीला नहीं होता, एक्चुअली में वो भूरा होता है, ब्राउन होता है, ब्राउन। तो ब्राउन इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। तो सर ये गलत है, सोना धातु को आरंभ भी कहते हैं, बिल्कुल ये लैटिन वर्ड है, सोना धातु को आरंभ भी कहते हैं, और इसीलिए सोना धातु के लिए हम लोग ए और यू इस्तेमाल करते हैं, ए यू, ठीक है। और टीचर ये बताओ ए आर क्यों नहीं इस्तेमाल किया? तो ए आर आप लोग इससे पहले इस्तेमाल कर चुके हो आर्गन में, इसीलिए, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ दूसरा सही है, ठीक है, हाँ यस, केवल दूसरा सही। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस बताइए इसको, स्टेनलेस स्टील में लोहा, टंगस्टन और क्रोमियम मिलाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, चूना क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर बनाता है। आपको बताना है दोनों में से कौन सही है। अब बताओ। हाँ बिल्कुल ब्राउन होता है, एकदम सही है। है देखो चूना क्लोरीन के साथ क्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर बनाया जाता है, ये बात एकदम सही है। स्टेनलेस स्टील में कौन सी धातु होती है? डायरेक्ट में स्टेनलेस स्टील में आयरन होता है, उसके बाद आपका क्रोमियम होता है, उसके बाद निकिल होता है, लेकिन स्टेनलेस स्टील में टंगस्टन नहीं होता। तो सर ये पार्ट गलत है, सिर्फ दूसरा।
सिर्फ दूसरा। हाँ आंसर बी सही है, जैसे कि अबेश का सही है बस आंसर, और किसी का आंसर नहीं। सत्येंद्र सागर का सही है, गौरव कुमार का सही है। ध्यान रखना स्टेनलेस स्टील में आयरन, क्रोमियम और निकेल ये तीन चीजें होती है। देखो आयरन का मेन काम क्या होता है, आयरन तो छोड़ो वो तो है, क्रोमियम का मेन काम होता है जंग नहीं लगने देना, और निकेल का मेन काम होता है हाई टेम्परेचर सहन करेगा। हाई टेम्परेचर सहन करना ये निकेल का काम होता है। चलो लगाइए इसको क्वेश्चन नंबर तैतालीस, नीचे दिए गए परमाणु संख्या में किसका गुण मैग्नीशियम के समान होता है? आपको बताना है इनमें से किसका गुण मैग्नीशियम के समान होता है। टंगस्टन भी स्टेनलेस स्टील में नहीं होता, वो कौन सा स्टील है टंगस्टन वाला पता है? High speed steel, high speed steel में टंगस्टन होता है, लेकिन स्टेनलेस स्टील में नहीं होता, समझे ना। चलिए तो मैग्नीशियम मतलब बारह, मैग्नीशियम मतलब बारह, और मैग्नीशियम के ऊपर कौन आपका आएगा सर? परमाणु संख्या तीन आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एट दो बनता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनेगा एट आठ, सॉरी बारह का बनेगा दो आठ दो, ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका इसका। अब तीन, तीन परमाणु संख्या ये लिखी हुई है, ऑप्शन नंबर सी। ग्यारह, सब लोग ग्यारह दे रहे हो, ग्यारह कैसे आंसर हुआ बताइए जरा, कहां से ग्यारह बता रहे हो भैया? अच्छा आप लोग ये कह रहे हो कि सोडियम और मैग्नीशियम के गुण समान होते हैं, बोलो समान होते हैं। समान गुण कब मिलते? एक ही वर्ड में मिलते हैं ना, एक ही वर्ड में मिलते हैं ना, बोलो। तो करेक्ट आंसर जो है, नहीं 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 नहीं, तीन भी नहीं आंसर है यार, सॉरी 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 सॉरी, तीन भी आंसर नहीं है, तीन तो आंसर हो रही नहीं। मैग्नीशियम के बाद कौन सा आना चाहिए? आठ और जोड़ो कैल्शियम, बिल्कुल नहीं, इनमें से कोई आंसर नहीं सही है यार। इसको पता है क्या करना चाहिए, इसको यहां पर करना चाहिए चार, चार, चार होगा तब कहीं जाके दो कॉमा दो बनाएगा। थोड़ा सा इसको सही कर लीजिएगा ऑप्शन को, हाँ थोड़ा सा सही कर लेना। एल्यूमिनियम भी नहीं हो रहा, ये सोडियम एल्यूमिनियम, देखो मैं आपको पहले बता दूं, गुण मिलना, रासायनिक गुण कैसे समान होते हैं। लिथियम का गुण सोडियम के साथ मिलेगा, सोडियम का गुण पोटेशियम के साथ मिलेगा, रूबिडियम के साथ मिलेगा, सीजियम, इनके गुण मिलते हैं, अगल बगल वाले के साथ थोड़ी ना मिलते हैं। अब इन्होंने मैग्नीशियम का पूछा है, तो मैग्नीशियम के नीचे क्या आएगा? कैल्शियम, है ना, इनके गुण मिलेंगे। मैग्नीशियम के ऊपर क्या आएगा, है ना, लिथियम, बेरिलियम, मैग्नीशियम, बोरान नहीं, बोरान नहीं आएगा, चार किसका होता है? बेरियम का, इसके आएगा, समझे ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसीलिए चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा, इसको लगाइए। सोडियम से क्लोरीन की ओर जाने पर परमाणु आकार क्या होगा, ये सवाल का आंसर देके दिखाइए।
अब पहले ये समझो कि सोडियम से क्लोरीन जा रहे हो तो कहां जा रहे हो, बताओ। सोडियम से अगर क्लोरीन जाना है तो आप ऊपर से नीचे जाना है कि लेफ्ट से राइट जाना है, जल्दी से बताइए। ठीक है, तो सोडियम से क्लोरीन जाने का मतलब होता है आप एक ही आवर्त में जा रहे हैं। अरे दो कॉमा आठ कॉमा एक, फिर एक दो तीन चार पांच, ऐसे जोड़ते जाइए। तो ले, लेफ्ट से राइट जा रहा है तो लेफ्ट से राइट जाने पर परमाणु आकार घटेगा। मैंने आपको बताया कि मैक्सिमम परमाणु आकार किसका होता है, मैक्सिमम होता है फ्रांसियम का, और मिनिमम परमाणु साइज किसका होता है, हीलियम का होता है। ये साइज के बारे में है। हाँ हाँ ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45, इसको लगा के देखिए। निम्नलिखित में कौन सा तत्व मेंडलीफ की आवर्त सारणी में एक निश्चित स्थान नहीं पा सका, आपको बताना है। निम्नलिखित में कौन सा तत्व मेंडलीफ की आवर्त सारणी में एक निश्चित स्थान नहीं पा सका, ठीक है बताओ। थोड़ा भाई एक बार सेशन को शेयर कर दो, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से पहले एक बार शेयर कर दीजिए फटाफट से। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से एक बार लाइक भी कर दीजिए। और बताइए इसका करेक्ट आंसर। बिल्कुल हाइड्रोजन को पता है पहले वर्ग में भी रखा गया और हेलोजन के साथ भी रखा गया, तो पहले और सत्रहवें दोनों वर्ग में रखा गया। हाइड्रोजन जो है ये ध्यान रखना, ये किसी तरह का कोई भी स्थान नहीं पा सका मेंडलीफ की आवर्त सारणी में। अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में कौन से कोष, कौन से तत्वों का बाहरी कोष पूर्ण होता है, आपको बताना है। आधुनिक आवर्त सारणी में कौन से तत्वों का बाहरी कोष पूर्ण होता है? हाँ बिल्कुल, हाइड्रोजन आवारा एलिमेंट है। अच्छा, उससे एक कविता भी बनी थी, मुझे याद है अभी भी वो, कि आज भी फिरता हूँ आवारा हाइड्रोजन की तरह, आज भी फिरता हूँ आवारा हाइड्रोजन की तरह, ना ये केमिस्ट्री होती ना मैं इसका स्टूडेंट होता, ना ये लेबोरेटरी होती ना मेरा हार्ट एक्सीडेंट होता। ये एक पुस्तक कविता है। तो जो समूह बाहरी कोष पूर्ण है सर, वो अठारहवें वर्ग का होता है। मतलब हीलियम है, नियॉन है, इन सब के बाहरी कोष पूर्ण होते हैं अठारहवें वर्ग का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते, बताइए आधुनिक आवर्त सारणी में अठारहवें वर्ग में कितने तत्व हैं? अठारहवें वर्ग में कितने तत्व हैं जल्दी से बताइए। अब अठारहवें वर्ग में अगर तत्वों की संख्या काउंट करो, हीलियम है, नियॉन है, आर्गन है, क्रिप्टॉन है, जीनॉन है, रेडॉन है, और इसके बाद लास्ट में ओजी भी होता है, लास्ट में ओजी भी होता है। ये ये इस तरह सात एलिमेंट होते। लेकिन अब इन्होंने सात नहीं दिया तो छह लगा दो, लेकिन अठारहवें वर्ग में होते तो पूरी तरीके से सात हैं, समझे ना। अब इन्होंने सात ऑप्शन नहीं दिया तो हम लोग लड़ेंगे नहीं, झगड़ेंगे नहीं। और हर एक का मैं आपको परमाणु क्रमांक बता चुका हूं निकाल के।
ठीक है, चलिए। अरे ये, ये तो एक फेमस किताब का सवाल भी है, मैं नहीं चाहता कि उसको ऐसा कुछ वो हो, लेकिन आप ये समझो होते साथ है। मैंने आपको आवर्त सारणी बना के भी दिखाई है, चलो इसको बताइए। परमाणु क्रमांक संतावन वाला संबंध रखता है। अब देखो ऐसे सवाल बहुत आते हैं, ऐसे सवाल सॉल्व करना सीख लीजिए। संतावन वाला किस ब्लॉक से संबंधित है, है ना। अब सवाल ये है कि संतावन वाला बताओ किससे संबंधित होगा, ठीक है। तो अब मुझे इसका आंसर वाले बताइए। डी ब्लॉक, देखो कुछ लोग बोल रहा है डी ब्लॉक, कुछ लोग बोल रहा है एफ ब्लॉक, नितिन भी एफ ब्लॉक, डी ब्लॉक। अच्छा डी ब्लॉक एफ ब्लॉक भी सब लोग कंफ्यूज हो गए। याद करो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। ये देखो पहले बताओ एफ ब्लॉक कहां से कहां तक आया था? सर एफ ब्लॉक आया था अंठावन से इठहत्तर और नवासी से एक सौ तीन, याद है ना। अंठावन से इठहत्तर चौदह एलिमेंट नीचे, नवासी से एक सौ तीन चौदह एलिमेंट उससे नीचे। तो सर ये सवाल गलत हो गया क्योंकि इन्होंने पूछा है संतावन और संतावन ना इसमें आएगा ना इसमें, तो एफ ब्लॉक देने वालों टोटली गलत है, एफ ब्लॉक टोटली गलत है। तो आंसर भैया किसके साथ जाएगा? डी ब्लॉक वाले के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बोलिए क्लियर है ना, समझ आ रहे भाई? हाँ बिल्कुल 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 सुरेश। <laughs> चलिए लगाइए इसको। तत्व का परमाणु सबसे बड़ा और सबसे छोटा पूछा जा रहा है, बताइए इनमें से सबसे बड़ा और सबसे छोटा पूछा जा रहा है। हाँ बिल्कुल <laughs> ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं, एकदम सही है। चलो बताओ, तो तत्व का सबसे बड़ा, अच्छा सबसे बड़ा ऊपर से नीचे आने पर परमाणु साइज बढ़ता है, बढ़ता है, तो सबसे बड़ा हो जाएगा फ्रांसियम, और सबसे छोटा, सबसे छोटा इधर हीलियम, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी। हाँ हाँ यस ऑप्शन नंबर डी। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इसको लगाइए पचास। तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु बताओ, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु बताइए। हाँ हाँ बिल्कुल, तो सर इन्होंने लिक्विड पूछा है। अच्छा मैंने बता रखा है आवर्त सारणी में छह एलिमेंट लिक्विड होते हैं, छह एलिमेंट है ना, और ग्यारह एलिमेंट गैस होते हैं, गैस होते हैं ग्यारह एलिमेंट और छह एलिमेंट लिक्विड होते हैं। लेकिन इन्होंने लिक्विड अधातु पूछी है तो आंसर ब्रोमीन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है, यस वेरी गुड। लगाइए इसको। चौथे आवर्त और दूसरे समूह में कौन सा तत्व होगा? चौथे आवर्त और दूसरा समूह में कौन सा तत्व होगा? ठीक है याद करो, मैंने चौथे आवर्त को स्पेशली आपको कहा था रट लेना चौथे आवर्त को। चौथे आवर्त में हो जाएगा उन्नीस से लेकर छत्तीस तक, उन्नीस से लेकर छत्तीस तक ये सब चौथे आवर्त में आते हैं। लेकिन समूह दूसरा होना चाहिए, समूह कौन सा होना चाहिए सर? समूह दूसरा होना चाहिए भैया। इसका मतलब ये हुआ कि पोटेशियम फिर कैल्शियम है ना। तो कैल्शियम और इसके बाद स्टैंडियम, स्टैंडियम देखो ये पहला वर्ड हो जाएगा, ये दूसरा वर्ड हो जाएगा, ये तीसरा, तीसरा वर्ड हो जाएगा, तीसरा। तो समूह दूसरा होना चाहिए, आवर्त तीसरा, आवर्त जो है चौथा होना चाहिए कैल्शियम, बिल्कुल ठीक है। सब बातें आप लोगों को पहले से पता होनी चाहिए, मैं देखो इसीलिए पहले आपका सारा बेसिक बता चुका हूं, आप लोग बेसिक जरूर देखिए। इसको लगाइए, जब मेंडलीफ ने अपना काम करना शुरू किया था, जब मेंडलीफ ने अपना काम करना शुरू किया था तो बताना है तब कितने तत्व थे, जल्दी बताइए। बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए भाई, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, ताकि जल्दी से जो है लाइक भी 200 प्लस हो जाए, दबा के एक बार लाइक कर दीजिए, है ना। तो ध्यान रखना, जब मेंडलीफ ने अपना काम करना शुरू किया था तो उस समय जो नंबर ऑफ एलिमेंट थे वो थे तिरसठ। कई बार आता भी है, आप लोग को पता भी है, यस वेरी गुड, तिरसठ। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़िए, क्वेश्चन नंबर तिरपन, पैंतीस, तिरपन और पचासी, आपको बताना है कि किसकी परमाणु संख्या है। मैं आपको बताता हूं, आपने फ्लोरीन, फ्लोरीन का नाम सुना, क्लोरीन का सुना, ब्रोमीन का सुना, आयोडीन का सुना। हाँ, फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक नौ, नौ में आठ जोड़ दो सत्रह, अब अठारह जोड़ दो पैंतीस, और फिर से अठारह जोड़ दो तो तिरपन। तो पैंतीस तिरपन वगैरह देखो, ये तुम्हारे ए सत्रहवें वर्ग तत्व है, सत्रहवें वर्ग के, और सत्रहवां वर्ग आता है तुम्हारा halogens, option number A. D क्यों बता रहे हो मनोज, डी क्यों बता रहा है, हैलाइड्स। अच्छा, हेलोजन और हैलाइड्स में अंतर है। देखो हैलाइड्स क्या होते हैं, जब हेलोजन के साथ, हेलोजन के साथ कोई अन्य तत्व लगा दो, जैसे कि आप ए, क्लोरीन लगा दो, सॉरी हाइड्रोजन लगा दो, या फिर कोई भी ऐसा एलिमेंट लगा दो, आप फ्लोरीन आयरन लगा दो, तो ये सब हैलाइड कहलाते हैं। तो हैलाइड थोड़ी ना होगा आंसर, हेलोजन होगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, छप्पन बताइए, बताइए। कहा जा रहा है खाली जगह के अनुसार तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। मतलब आपको बताना है इनमें से क्रॉस ने जब आवर्त सारणी दी तो उसका आधार परमाणु भार माना, ठीक है, परमाणु भार माना। हाँ बिल्कुल, एल्काइंस ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, वो हाइड्रोकार्बन होते। तो जो मेंडलीफ थे, इन्होंने जब अपनी आवर्त सारणी दी तो उन्होंने ध्यान रखना जो आधार माना वो परमाणु भार माना, परमाणु भार माना। मैंने आपको बता रखा है कि जब मेंडलीफ थे उस समय तिरसठ तत्व थे और मेंडलीफ ने हाइड्रोजन को एक उचित स्थान नहीं दे पाए थे, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। हाँ ऑप्शन नंबर डी। चलो अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, पचपन बताओ, एक तत्व की परमाणु संख्या बीस है, उसके रासायनिक गुण किससे मिलते हैं? हाँ ये आंसर सही है यार। अब इसको लगा के दिखाइए जरा। हमेशा ध्यान रखना रासायनिक गुण जब भी कभी मिलने वाला सवाल होगा तो एक ही वर्ड में जाना है, एक ही वर्ड के तत्वों के रासायनिक गुण हमेशा मिलते हैं।
क्लियर है ना? अब आप मुझे बताओ जल्दी से इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए एक ही वर्ड में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जाएगा तुम्हारा बेरिलियम चार के साथ, प्रोटिस्टा परमाणु क्रमांक दो कॉमा दो, लास्ट सेल में दो, है ना। और आपका बीस, बीस किसका होता है कैल्शियम, और कैल्शियम का होता है दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा दो, लास्ट सेल में दो, और ये सब सेकेंड वर्ग के तत्व है, तो इसके साथ मिलेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। हम्म, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन, इसको लगाइए। आधुनिक आवर्त सारणी के समूह एक में एकमात्र अधातु कौन है? आपको पता है समूह एक में कौन कौन आता है? ऊपर से हाइड्रोजन से शुरुआत वैसे होती है, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, है ना, ये होते हैं। टोटल सात एलिमेंट हैं। तो बोला जा रहा है समूह एक में एकमात्र अधातु, तो ध्यान रखना सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन ही अधातु है समूह एक में, बाकी ये से लेकर ये सब धातुएँ हैं, हाइड्रोजन है, ठीक है, यस, ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, नीचे दिए गए तत्वों का आकार सबसे छोटा है। आपको बताना है कि इसमें से, अब देखो ये सारे तत्व अलग अलग है, सेम नहीं है, तो याद करो सोडियम है, पोटेशियम, सोडियम के बाद आ जाएगा मैग्नीशियम बारह, फिर एल्यूमिनियम तेरह, है ना, ऐसे। तो इनमें यहां से यहां जाने पर परमाणु आकार घटता है, घटता है ना, तो सबसे छोटा पूछा जा रहा है, तो सर सबसे छोटा जो हो जाएगा वो ए एल प्लस प्लस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। हाँ बिल्कुल ए एल प्लस प्लस। आगे बढ़ते, किसी भी समान समूह में मौजूद तत्वों का एक समान, हाँ बिल्कुल देखो अंठावन नंबर में क्या बोला जा रहा है, किसी भी समान समूह में, समान समूह, समूह मतलब ये वर्ग, तो बताइए वर्ग में क्या चीज समान होती है, है ना। तो वर्ग में जो समान होता है भैया वो संयोजी इलेक्ट्रॉन समान होते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, ओके। लेकिन लेफ्ट से राइट जाएगा अगर, यानी आवर्त में पूछा जाएगा तो आवर्त में आपको बताना है कोषों की संख्या समान होती है, कोषों की संख्या, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, इसको देखिए क्वेश्चन नंबर उनसठ, जवाब दीजिए, पढ़िए जल्दी से, बताइए क्वेश्चन नंबर उनसठ का करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए। ओके, थोड़ा एक बार दबा के शेयर करो, जिन्होंने अभी तक सेशन शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कीजिए, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से एक बार लाइक भी कर दीजिए फटाक से।
अब बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए। निम्नलिखित तीन तत्वों का सबसे बाहरी सेल भरा है। अच्छा, सबसे बाहरी सेल भरा है तो भरा है तो इसका मतलब अठारहवां वर्ग तत्व होगा हीलियम, नियॉन और आर्गन, ऑप्शन नंबर डी। बाकी सब पे खाली है। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर साठ, इसको लाके देखिए, सीई अंठावन किस तत्व का सदस्य है? भैया ऐसे क्वेश्चन बड़ा कंफ्यूज करते हैं यार, ऐसे क्वेश्चन बड़ा कंफ्यूज करते हैं, इसलिए ध्यान से लगाना। कोई नागालैंड मणिपुर का है तो बता दो। चलो बताओ, अंठावन बताइए सीई किसका तत्व है, है ना। तो मैंने आपको बताया था, मैंने आपको बताया था, बहुत ध्यान से सुनना, कि अंठावन से लेकर इकहत्तर तक, अंठावन से लेकर इकहत्तर तक ये सारे के सारे किसमें आते हैं सर? ये एफ ब्लॉक में आते हैं। जब अंठावन से लेकर इकहत्तर तक ये एफ ब्लॉक आते हैं, सिक्स एफ सीरीज होती है, मतलब लेंथेनाइड श्रेणी होती है, और नवासी से लेकर एक सौ तीन भी होती है। तो इन्होंने अंठावन ही तो पूछा है ना, आंसर जो है सीधा सीधा एफ ब्लॉक एलिमेंट में चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, समझिए कैसे बताना है मुझे, और ऐसे प्रश्नों को देखकर पैनिक नहीं होना, आराम से थोड़ा चिल मारिए, फिर सवाल को सॉल्व कीजिए। चलो इसको देखिए, बताना है कि इनमें से कौन एक निष्क्रिय गैस है, बताइए जल्दी से, है ना। इनर्ट गैस है तो inert gas oxygen nitrogen chlorine नहीं है, क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन एक इनर्ट गैस होती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको लगा देखिए, समूह कौन सा समूह सत्रह से नहीं है, आपको बताना है इनमें से कौन सा तत्व समूह सत्रह से नहीं है, जल्दी बताइए। और थोड़ा भाई एक बार सेशन को शेयर भी कर दो, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया, जल्दी से एक बार पहले शेयर कर दीजिए फटाक से, और बताइए कौन सा समूह सत्रह से नहीं है, है ना। तो समूह सत्रह, समूह सत्रह में कौन आता है सर? समूह सत्रह में फ्लोरीन आता है, फ्लोरीन आता है, ब्रोमीन आता है, आयोडीन आता है, हेलोजन सही है, तो आर्गन नहीं है। अच्छा एक क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एटी। चलो फ्लोरीन, क्लोरीन ये गैस फॉर्म में होते हैं, ब्रोमीन तुम्हारा लिक्विड फॉर्म में होता है, और ध्यान रखना लास्ट वाले जो दो है वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं। ये बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, मैं आपको बता दूं, एक ही वर्ड में आपको सॉलिड भी मिलना है, लिक्विड भी मिलना है और गैस भी मिलना है। बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, लगाइए इसको। अब भाई साहब दस रुपए का इनाम है वाले क्वेश्चन के लिए, <laughs> जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए और दस रुपए का इनाम ले जाइए। दस रुपए का इनाम लगाइए जल्दी से इस क्वेश्चन को। अब भाई थोड़ा जल्दी से दबा के एक बार लाइक करो फटाक से, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। आधुनिक आवर्त सारणी में जिग जैग रेखा किसको अलग करती है, है ना। <laughs> चलिए बिल्कुल, कुछ लोग का आंसर सही है, कुछ लोग का अलग है। याद करो पहले जिग जैग रेखा होती क्या है, ये है जिग जैग रेखा, और मैंने आपको बताया जिग जैग रेखा उपधातुओं की रेखा होती है। तो जिग जैग रेखा किसे अलग करती है? तो भैया धातु इधर होते हैं और अधातु इधर होती है, तो जिग जैग रेखा धातुओं को अधातुओं से अलग करती है, धातु को अधातु से अलग करती है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। बिल्कुल इसका आंसर सही है सी, ए मत बताइए, गलत हो जाएगा सवाल। Correct answer option number C है। चलो लगाओ इसको। चौसठ नंबर सिक्सटी फोर क्या कहता है, निम्नलिखित में कौन सी निष्क्रिय गैस के बाहरी कक्षा में केवल दो इलेक्ट्रॉन होते हैं? बड़ा अच्छा सवाल। निम्न में से किसकी बाहरी कक्षा में, देखो नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, इन सब की बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, अष्टक पूर्ण होते हैं, लेकिन हीलियम की बाहरी कक्षा में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। भाई हीलियम का परमाणु क्रमांक चार है, तो दो कॉमा दो, option number A. Yes, option number A, yes very good. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ, इसको लगा के देखिए सिक्सटी फाइव, पढ़िए, जवाब दो जल्दी से, ठीक है। इसका आंसर देते दिखाइए। आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या 11 से 18 तक रखे गए हैं, है ना। अच्छा, इन्होंने आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या वाले तत्व 11 से 18 तक रखे गए हैं, आपको बताना है। अच्छा, इन्होंने बोला है 11 से 18, तो 11 से 18 ऐसे जाएगा ना, तो ये एक आवर्त में होंगे, आपको वही आवर्त बताना है कि कौन सा आवर्त है, है ना। तो याद करो मैंने आपको बताया था कि मैं फिर से बता दूं एक बार, देखो सात आवर्त होते हैं, पहला आवर्त, दूसरा आवर्त, तीसरा आवर्त, चौथा आवर्त, पांचवा आवर्त, छठवां आवर्त और सातवां आवर्त। पहले आवर्त में दो एलिमेंट, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ, चौथे में अठारह, पांचवे में अठारह और छठवें में छत्तीस और सातवें में भी छत्तीस। पहला आवर्त में जो तत्व होते हैं वो एक परमाणु क्रमांक से दो तक होते हैं, दूसरे में तीन से लेकर दस तक होते हैं, फिर अगले में ग्यारह से लेकर अठारह तक होते हैं, फिर अगले में उन्नीस से लेकर छत्तीस तक होते हैं, फिर अगले में सैंतीस से लेकर चौवन तक होते हैं, फिर पचपन से लेकर, ये सब परमाणु क्रमांक के हिसाब से बता रहा हूं, पचपन से लेकर छियासी तक होते हैं, फिर सत्तासी से लेकर एक सौ अठारह तक होते हैं, है ना। तो उन्होंने ग्यारह से अठारह पूछा है, ग्यारह से अठारह तीसरे आवर्त में जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छाछठ, बताइए किसके बाहरी सेल में, किस तत्व के बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन के साथ तीन कक्षाएं होंगी? बड़ा अच्छा सवाल है, मतलब काफी अच्छा सवाल है, बताओ जल्दी से, जल्दी बताइए इसका आंसर। मुझे भी इंग्लिश सिखा दो थोड़ा, एक बार दबा के शेयर करो, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कीजिए और बताइए इसका करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए।
हाँ बताइए। तो देखो कितना प्यारा सवाल है कि आठ इलेक्ट्रॉन भी होना चाहिए, साथ साथ तीन कक्षाएं भी होनी चाहिए। तो तीन कक्षाएं मतलब दो कॉमा आठ कॉमा आठ होना चाहिए, ऐसे ही होना चाहिए। अब ये अठारह बन गया और अठारह तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ आर्गन का होता है, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। हाँ यस, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, बताइए आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या उन्नीस से छत्तीस वाले तत्व किस आवर्त में रखे गए? अब यह वाला क्वेश्चन आप भाई साहब अगर किसी का गलत हुआ ना, भगवान की कसम बहुत मार खाओगे यार, क्योंकि इतनी बार मैं ये वाला क्वेश्चन बता चुका हूं, उन्नीस से छत्तीस, उन्नीस से छत्तीस, रट लो उन्नीस से छत्तीस। पता ही इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? उन्नीस से छत्तीस किस आवर्त में आते हैं? बिल्कुल उन्नीस से छत्तीस जो आएंगे वो चौथे आवर्त में आएंगे। और वर्ड भी याद कर लेना, देखो स्टैंडियम जो होता है वो आपका तीसरे वर्ग में, उसके बाद आपका वेनेडियम चौथे वर्ग में, इस तरीके से वर्ड भी याद होना चाहिए। यहां से तीसरा स्टार्ट होता है और आगे जाते जाते आगे बढ़ाते जाना, वर्ड भी आपको याद होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी सही है इसका। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़िए, क्वेश्चन नंबर अड़सठ, बताइए आधुनिक आवर्त सारणी की अवधि चार में, अच्छा अवधि चार मतलब पीरियड चार में कौन सी निष्क्रिय डैश रखी गई है? क्या भयंकर क्वेश्चन है यार। <laughs> चलिए लगाइए जल्दी से, इसका आंसर दीजिए मुझे फटाफट, जल्दी से पढ़िए। कहा जा रहा है कि एक ऐसी निष्क्रिय डैश बताओ जिसकी अवधि यानी पीरियड चार है। अच्छा पीरियड चार होने का मतलब सीधा सा होता है कि उसकी कक्षाएं चार होनी चाहिए, उसकी कक्षाएं कितनी होनी चाहिए? चार। अब कक्षाएं किसकी चार है? सर आर्गन की कक्षाएं होती तीन, दो आठ कॉमा आठ। फिर आर्गन है हीलियम नियॉन आर्गन क्रिप्टॉन, इसका मतलब क्रिप्टॉन आंसर सही हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर डी सही है। ठीक है, अब मैं ए, बना के भी दिखा देता हूं, ये पैंतीस हो जाएगा इसका परमाणु क्रमांक, तो दो आठ कॉमा अठारह कॉमा आठ, चेक कर लेना जल्दी से, दस, हाँ बिल्कुल सही है। नहीं क्रिप्टॉन का पैंतीस का होगा, अठारह अठारह छत्तीस, सॉरी पैंतीस तो ब्रोमीन का होगा, पैंतीस ब्रोमीन का होगा। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लगाइए। बताना है इनमें से सबसे बड़ा अणु कौन सा है? इनमें से सबसे बड़ा अणु कौन सा है? बड़ा सही क्वेश्चन पूछा यार, इनमें से सबसे बड़ा अणु पूछा जा रहा है। अच्छा अणु बड़ा पूछा जा रहा है और साथ साथ देखो इन्होंने वो चीजें सेम नहीं बोली। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एट है, फ्लोरीन, फ्लोरीन का दो कॉमा सात हो जाएगा, लिथियम का आ, दो कॉमा एक हो जाएगा, और ऑक्सीजन का दो कॉमा दो कौमा कितना हो जाएगा ऑक्सीजन का? छह। अब आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इनमें से सबसे बड़ा कौन है, तो इसका मतलब हाइड्रोजन को तो छोड़ दो क्योंकि इसमें एक कक्षा है, ये बड़ा नहीं हो सकता। इनमें सभी में दो कक्षाएं हैं तो इनमें से कोई एक आंसर होगा, लेकिन पहले इधर कौन होगा, इधर होगा लिथियम, फिर एक ही आवर्त में है क्योंकि दो दो कक्षाएं हैं तो आवर्त सेम है, आवर्त सेम है तो इसका मतलब यहां पर ऑक्सीजन जाएगा और आगे फ्लोरीन जाएगा, ऐसे कुछ होगा। ये एक ही आवर्त का मैंने बना दिया है। अब आप ये बताओ जरा, यहां से यहां जाने पर आपका साइज घटता है, साइज घटता है, तो इनमें से सबसे बड़ा साइज लिथियम का हो जाएगा। सही उत्तर भैया लिथियम होगा। बोलो यस। समझ में आया नहीं आया? पहले मुझे ईमानदारी के साथ सब लोग बताओ, ये सवाल आपको समझ में आया नहीं आया, इशारा कर दो, यस सर बोल दो। बढ़िया सवाल था। क्यों बढ़िया था? क्योंकि इसमें सारे तत्व अलग अलग तरीके से दिए गए थे। जब भी कभी बड़ा और छोटा साइज पूछे, सबसे पहले कक्षाएं देखो, कक्षाएं सेम है तो ये देखो ये आवर्त में होंगे, तो फिर कैसे सवाल को सॉल्व करना है आपको। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्तर, इसको लगाते देखिए। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त और कितने ग्रुप होते हैं? देखो आधुनिक आवर्त सारणी बोला है, मेंडलीफ की नहीं बोला है, ठीक है। तो आधुनिक आवर्त सारणी में ध्यान रखना सात आवर्त होंगे और सत्रह ग्रुप होंगे, अठारह ग्रुप होंगे, सात आवर्त और अठारह ग्रुप। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका, ठीक है। हाँ बिल्कुल सत्तर का ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, बताइए इनमें से अधिकतम तन्य धातु कौन सी है? इनमें से अधिकतम तन्य धातु कौन सी है? तन्य मतलब होता है जिसकी डक्टिलिटी ज्यादा हो, जिसे खींचा जा सके। तो इसमें से सबसे ज्यादा जो खींचे जाने वाली, सबसे ज्यादा डक्टाइल होती है वो है तुम्हारी गोल्ड। गोल्ड को इतना ज्यादा खींच सकते हो कि पतले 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 वायर भी बना सकते हो, बहुत ज्यादा, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। फ्लोरीन से क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन। <laughs> विद्युत ऋणात्मकता पूछा जा रहा है। पहले तो बात को समझो कि ये भाई साहब हमसे कहना क्या चाहता है, इसको समझना पड़ेगा हम लोगों को। सवाल क्या है? फ्लोरीन से क्लोरीन ब्रोमीन, यानी आपको कैसे आना है? फ्लोरीन से क्लोरीन, ब्रोमीन से ब्रोमीन आयोडीन, यानी एक वर्ड में आना है, वर्ड में, ठीक है। विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है? तो याद करिए मैंने बताया वर्ड में आने पर विद्युत ऋणात्मकता घटती है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, डिक्रीज, ठीक है। बोलो क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, बताइए। कहा जा रहा है नाइट्रोजन की परमाणु संख्या सात है, फिर नाइट्रोजन परिवार के, फिर नाइट्रोजन परिवार के तीसरे तत्व की परमाणु संख्या क्या होगी? बड़ा भैया क्वेश्चन पूछा है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। नाइट्रोजन परिवार की या नाइट्रोजन की परमाणु संख्या सात है, नाइट्रोजन के बाद फास्फोरस आएगा, फास्फोरस पंद्रह, आठ जोड़ दो, आठ जोड़ दो, ठीक है। अब आठ में आठ जोड़ा, अब तीसरा जो तत्व हो जाएगा, जो भी तत्व होगा मुझे नहीं नाम पता इसका, जो भी तत्व होगा अठारह जोड़ने से मिलेगा, यानी तैतीस हो जाएगा, ठीक है। मुझे अच्छा, बहुत सारे लोग कहते हैं कि पूरी periodic table याद करो, मतलब मेरा मानना नहीं है ऐसा कि आपको पूरी periodic table याद होनी चाहिए, आप याद कर भी नहीं सकते, ठीक है। रट्टा मार के आज याद कर लिया, दूध दूध पी के, कल फिर भूल जाओगे, कॉन्सेप्ट याद करोगे तो कभी नहीं भूलोगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जरूरी नहीं कि पूरी periodic table याद करो, मैं आपको पहले बता दूं। चलिए, और अगर आपको याद करना है तो एस ब्लॉक और पी ब्लॉक एलिमेंट बस याद कर लो, उसके अलावा कुछ ना याद करो, ठीक है। चलिए देखो, एटॉमिक नंबर सोलह एक तत्व आवर्त सारणी के खाली जगह आवर्त में होगा। अच्छा सोलह है भैया, देखो एक से लेके दो पहला आवर्त, तीन से लेके दस दूसरा आवर्त, और ग्यारह से लेके अठारह तीसरा आवर्त। इसका सही आंसर जाएगा तीसरे आवर्त के, ठीक है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी। ये सारे के सारे मैंने आप लोगों को समझा रखा है, इसको लगाइए। एक आवर्त सारणी का परमाणु क्रमांक सत्रह है, आपको बताना है कि इसमें आवर्त में क्या स्थान होगा। सत्रह, सत्रह है, बोलो बोलो भैया सत्रह है, ठीक है। तो सत्रह है तो आप सबको पता है कि सत्रह है तो ये तीसरे आवर्त में होगा। तीसरा आवर्त कहीं लिखा है, आवर्त तीसरा, लो आवर्त तीसरा का एक ही आंसर है, आवर्त तीसरा का एक ही आंसर है। वैसे सत्रह क्लोरीन का होता है और क्लोरीन होता है। सर क्वेश्चन नंबर तिहत्तर फिर से बताइए दोस्त, रुक जाओ, खत्म होने वाले हैं, मैं लास्ट में आपको तिहत्तर जरूर बताऊंगा, है ना। थोड़ी तिहत्तर तो काफी पीछे चला गया, बस थोड़ा सा और रुक जाइए, खत्म होने वाला है, मैं बताता हूं इसको। निम्नलिखित में किस अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्लोराइड आयन के बराबर होता है? बड़ा अच्छा सवाल। सवाल यह है कि इनमें से किस अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्लोराइड आयन के बराबर होता है? क्लोराइड आयन समझते हैं ना, Cl माइनस। अच्छा क्लोरीन की संख्या परमाणु संख्या सत्रह, लेकिन माइनस है तो एक इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा, डेट मींस अठारह, और अठारह इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किसका होता है आपका? Helium neon argon, option number D, ठीक है, हाँ यस ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, सातवां आवर्त कौन सा है? अच्छा सातवें आवर्त में क्या बोला जा रहा है, सातवां आवर्त क्या है? ठीक है, बत्तीस तत्वों के साथ अपूर्ण है, तेईस तत्वों के साथ अपूर्ण है, ठीक है। ये ये सातवां आवर्त क्या है मैं आपको बता दूं। सातवें आवर्त में पहले तत्व कितने होते हैं सर? सातवें तत्व आवर्त में बत्तीस तत्व होते हैं, बोलो पता है नहीं पता? तो तीस वाला आंसर तो टोटली गलत है, है? और ध्यान रखना इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सातवां आवर्त थोड़ा सा एक तत्व, एक तत्व अभी भी अपूर्ण है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना, periodic table देखोगे तो आपको याद हो जाएगा, पता चल जाएगा कि हाँ ऐसा होता है।
बताइए, आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में संयोजी ठोस और रासायनिक रूप से निष्क्रिय होते हैं? अच्छा, संयोजी ठोस पूर्ण होते हैं, संयोजी ठोस पूर्ण होते हैं और रासायनिक रूप से निष्क्रिय होते हैं आवर्त सारणी में, है ना। किस समूह? तो समूह तो भैया अठारहवां होगा, अठारहवें समूह के सारे के सारे तत्व निष्क्रिय होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर स्टार बी सही उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, बताइए किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ पांच होता है? आपको उस तत्व का नाम भी बताना है। दो आठ पांच होता है, आपको उस तत्व का नाम भी बताना है, ठीक है। दो आठ पांच पंद्रह, अब पंद्रह जाएगा तुम्हारा फास्फोरस के साथ, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, अस्सी, आवर्त सारणी में न्यूनतम अभिक्रियाशील तत्व कौन सा होता है? न्यूनतम, मैं बता दूं वैसे क्रियाशीलता हर तरह की होती है, लेकिन सबसे कम अभिक्रियाशील तत्व होता है क्षारीय धातुएं। क्षारीय धातुएं नहीं नहीं सॉरी, क्षारीय धातु कहां से आ रही है? निष्क्रिय गैसें, sorry sorry sorry, noble गैसें। नोबल गैसें जो है सबसे कम अभिक्रियाशील होती हैं, इनमें बिल्कुल भी अभिक्रियाशीलता नहीं होती, ठीक है। चलो, मतलब थोड़ी इसके अष्टक पूर्ण होते हैं ना भैया, इसको लगाइए। बताइए, आवर्त सारणी की क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहते हैं? तो क्षैतिज पंक्तियां कहलाती आवर्त और वर्टिकल पंक्तियां कहलाती है समूह। तो क्षैतिज कहलाती है आवर्त, और कितने आवर्त होते हैं? सात आवर्त होते हैं, वर्टिकल अठारह, अठारह वर्ट होते हैं। तो आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, बयासी, ये लास्ट सवाल है क्या? नहीं अभी और अभी है। बताइए, फर्स्ट आवर्त के दोनों एलिमेंट में संयोजी इलेक्ट्रॉन किसमें भरे होते हैं? पहले आवर्त में। अच्छा, पहले आवर्त में कितने तत्व होते हैं? पहले आवर्त में हो जाएगा तुम्हारा, आ, पहले आवर्त में याद करो एट से लेके दो, एट हाइड्रोजन होता है, दूसरा हीलियम होता है, हीलियम होता है, हाँ ठीक है। तो इसके संयोजी ठोस में एट इलेक्ट्रॉन और इसके संयोजी ठोस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? अच्छा, दोनों किस ठोस में जाते हैं, ठीक है। आंसर जाएगा एस ठोस के साथ। भाई हाइड्रोजन का होता है वन एस वन और हीलियम का होता है वन एस टू, तो आंसर किसके साथ जाएगा? एस ठोस के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। थोड़ा क्वेश्चन समझ लो कैसे लगा है। चलो, छठवें आवर्त में कितने तत्व होते हैं? छठवें, तो छठवें आवर्त में अगर तत्वों की संख्या पूछी जाए तो सर छठवें आवर्त में कितने तत्व होंगे? बत्तीस, बत्तीस। और छठवें आवर्त के तत्व कहां से कहां जाएंगे? छत्तीस, चौवन, पचपन से लेके कितना होगा? पचपन से लेके देख लेना, मैंने पूरा याद कहा है आपको। छत्तीस तक वो थे, अड़तीस, है ना। हाँ बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी है, बट चेक कर लेना, मैंने सारे याद कहा है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अड़ता चौरासी, बताइए उस निष्क्रिय गैस का नाम बताओ जिसे आधुनिक आवर्त सारणी में पहले आवर्त पे रखा गया, ठीक है। पहला आवर्त, तो पहला आवर्त में देखो इस तरीके से पहले आवर्त में ऐसे लाइन बनी हुई है, पहले आवर्त पे यहाँ हाइड्रोजन है, बीच में पूरा खाली पड़ा हुआ है जगह, और यहाँ पर हीलियम है। तो पहले आवर्त में जो निष्क्रिय गैस है उसका नाम हीलियम है, ऑप्शन नंबर बी। चलो आगे बढ़ते हैं पचासी, बताइए ये लास्ट क्वेश्चन होगा भाई, बस इसके बाद जो है ना बड़े आराम से आप सॉल्व कर लोगे, बहुत सारी चीजें हो चुकी है। एक क्षार धातु है, क्षार धातु, क्षारीय धातु पहले वर्ग के तत्व होते हैं, मतलब आपका sodium, lithium, sodium, potassium, rubidium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, ये सब तुम्हारी क्षारीय धातु होती है, सोडियम ऑप्शन नंबर, ठीक है। चलिए भाई, तो आज ये पचास क्वेश्चन, पचासी क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए, बस इससे ज्यादा नहीं बन पा रहे थे क्वेश्चन, है ना। मैंने सौ जरूर लिखा है लेकिन कोई बात नहीं, है ना। तो periodic table के लिए मैंने आपको ज्यादातर सवाल कुछ कॉन्सेप्ट ही बताए, बहुत सारी चीजें और बताई, आप इसको पढ़ना, थोड़ा मुझे कमेंट करके बताइएगा कि अगर आप लोग इस तरह का एक वीडियो लाना चाहते हो तो जैसे बच्चों की डिमांड भी थी कि सर आप लाइट को भी थोड़ा सॉल्व करा दीजिए, तो मैं लाइट पर भी दो चार चीजें, दो चार क्वेश्चन जो है सॉल्व करा दूं आप लोगों को, और उसके साथ साथ दो चार बेहतरीन बेहतरीन कॉन्सेप्ट भी बता दूं, ठीक है। चलिए आप सब लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आज का सेशन कैसा रहा आप लोगों का, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू वेरी मच।